आ, कुछ दिन पहले की बात होती है जब CEO बोलता है ये क्या ये ऐसा करना सही रहेगा क्या? तो ये बोलता है क्या तुम सच में Rourou को अपने फैमिली से मिलाना चाहते हो? तुम्हें नहीं लगता कि ये थोड़ा जल्दी है? तो CEO बोलता है कि सॉरी बट ये यदि जो ग्रैंडपा ने पहले से स्टेटमेंट बनाया हुआ है और जो प्रेस है वो भी Rourou की आइडेंटिटी के बारे में जानना चाहती है और हमारे रिलेटिव्स जो हैं वो भी Rourou के बारे में क्यूरियस हैं करके, यदि हम इस तरह Rourou को छिपाते रहेंगे तो मुझे डर है कि फिर लोग जो है गलत सलत बातें बताएंगे और बोलेंगे करके, इसीलिए मैं सोच रहा था कि मैं खुद ही Rourou का इंट्रोडक्शन दे देता हूँ, तुम चिंता मत करो, मैं Rourou को अच्छे से प्रोटेक्ट करूँगा। तो ये बोलता है ठीक है तुम्हारी बात में दम तो है करके, बट हम लोग लोगों को ये कैसे एक्सप्लेन करेंगे कि Rourou का जन्म कैसे हुआ था। तो CEO बोलता है कि हम लोगों को उनको एक्सप्लेन करना है और अपने ग्रैंड पेरेंट्स को और तुम्हारे पेरेंट्स को, पर आ, लेकिन यदि हम ट्रुथ बता देते हैं, सच्चाई बता देते हैं, तो शायद वो लोग मेरे पास्ट एक्शंस को एक्सेप्ट नहीं करेंगे और ये भी हो सकता है कि फिर तुम्हारे पेरेंट्स मुझे तुम्हारे साथ रहने नहीं भी देंगे करके, क्योंकि उसे लगता है कि यदि वो एकदम ही सच बोलेगा तो हो सकता है ये को उससे दूर कर दिया जाएगा और तब मेरे उसके पास कोई रीज़न भी नहीं रहेगा कि वो यी को किसी तरीके से रोक सके। तो तो CEO बोलता है कि तुम्हें लगता है क्या कि जो प्लान मैं बनाऊंगा क्या तुम उसको फॉलो करोगे? तो यी के ना दिल में एकदम से धक धक होता है और वो बोलता है ठीक है हम इस, मैं तुम्हारे प्लान को फॉलो करूँगा करके, और मैंने तुम्हें पहले भी कहा है कि पास्ट के बारे में हम कभी नहीं सोच सोचेंगे, मैं तुम्हें हर चीज़ में कॉपरेट करूँगा। तो CEO यी का हाथ लेता है और बोलता है कि क्या हम अपने जो ये प्यार की स्टोरी है, लव स्टोरी है और कैसे हम लव में पड़े, इसको हम थोड़ा सा आगे फॉरवर्ड कर देते हैं करके, और मैं तुम्हारे साथ कैसे लव में पड़ा करके। तो क्या होता है जैसे ही वो ऐसे बोलता है कि मुझे तुमसे प्यार है करके, मानो हमारे यी के तो दिमाग से रॉकेट ही छूट जाता है और वो अपने मन में सोचता है कि स्टोरी को फॉरवर्ड कैसे करे, आगे कैसे बढ़ाए करके। तो CEO बोलता है कि मैं उन लोगों को बताऊंगा कि हम लोग बहुत पहले ही एक दूसरे के प्यार में पड़ चुके थे और फिर उनको हम इमेजिन करेंगे, कुछ तो भी कहानी इमेजिन करके बता देंगे और बता देंगे कि Rourou उस टाइम पे बस पैदा होने ही वाला था।
और तभी ये बोलता है लेकिन ये सब ऐसा करने के बाद भी हो सकता है वो लोग डिटेल पूछे, तो हमें इस स्टोरी को जो है एकदम रियल स्टोरी जैसा बनाना पड़ेगा और ऐसा दिखाना पड़ेगा कि हम लोग झूठ नहीं बोल रहे हैं। तो ये और CEO सोचने लगते हैं कि हाँ कुछ तो करने की ज़रूरत है। तभी ये के दिमाग में बल्ब जलता है और बोलता है मेरे पास एक आइडिया है, और वो प्लान बनाता है और स्टोरी बताता है कि हम उनको ये स्टोरी बता सकते हैं। जैसे कि तुमने मुझे वेब Drama में देखा था एक्सी एक एक्सीडेंट के दौरान पे बहुत सालों पहले, और, और तुम लोग ये ड्रामे में ऐसा मैं बोल रहा होता हूँ कि वुमेन तुम जो हो आग के साथ खेल रही हो करके। और तो, तो CEO बोलता है कि हाँ तुम कितने हैंडसम लग रहे थे, और ऐसे में फिर मैंने तुम्हें नोटिस किया और ऐसे हम एक दूसरे के साथ पहली बार में ही प्यार में पड़ गए और फर्स्ट साइट लव हो गया हमारे बीच में। तो ये ऐसा सुझाव देता है और ये बोलता है कि उसके बाद जब हम लव में पड़ गए तो तुम मुझे हर जगह पे फॉलो करते थे। आ, तभी CEO अपने मन में सोचते हैं कि जिस जिस मूवी में और जिस जिस ड्रामे में ये ने काम किया वो सारे ही ड्रामे ऐसे थे जैसा कि उसने अभी स्टोरी बताया है। आ, और तभी वो बोलता है कि फिर मैं आगे ऐसा बोलूँगा कि तुमने मुझे इतने अच्छे से ट्रीट किया है तो मैं तुम्हें ना नहीं कह सकता, इसीलिए फिर हम दोनों साथ में हो गए और हम एक दूसरे के प्यार में पड़ गए और हम एक साथ रहने लग गए करके। आ, लेकिन उसके बाद एक मोड़ आता है हमारी ज़िंदगी में, जैसे कि खुशियाँ हमेशा बहुत लंबे समय तक नहीं टिक सकती हैं, वैसे ही हमारा जो पैशन था वो भी समय के साथ वो होने लग गया, मिटने लग गया करके, और जिसकी वजह से हमारे बीच में झगड़े वगड़े होने लग गए। और यहाँ पर दिखाते हैं कि यही कैसे एक्टिंग करके भी दिखा रहा है। और उस टाइम पे हम लोग बहुत ज़्यादा यंग थे और हम लोगों में बर्दाश्त करने की क्षमता कम थी, तो हम लोग एक दूसरे को टॉलरेट नहीं कर पाए और हम एडजस्ट नहीं कर पाए, जिसकी वजह से हमारे बीच में फ़ाइट्स होने लग गई। और तभी CEO सोचता है कि सारे स्टोरीज़ इसके सब एक ही जैसे क्यों हैं, और ये बोलता है और इसी की तरह हम लोग एक दूसरे से अलग हो गए, ऐसा स्टोरी हम अपने पेरेंट्स को सुना देंगे। और साथ में आ, मैंने ये भी बोल देंगे कि हमारे बीच में फ़ाइट हो रहा था इसलिए मैं Rourou को लेके चला गया और मैं एक बहुत ही हार्श लाइफ भी जिया करके। और तभी CEO बोलता है कि और आगे हम ऐसा बोलेंगे कि जब हमारा ब्रेकअप हुआ तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि ये मैटर जो है कितना सीरियस है, लेकिन ये तब तक में बहुत देर हो चुकी होती है और मैं तुम्हें मनाने नहीं आ पाता। तो फिर आगे की स्टोरी में ये बताते हैं, यदि मैं तुम तक पहुंचना भी चाहता तो मैं तुमको प्रोटेक्ट नहीं कर सकता था, Rourou को और तुमको, तो मैं तुमको सीक्रेट में ही देखता रहता था। और ऐसा करते करते कुछ साल बीत गए। तो ये बोलता है हाँ ये स्टोरी भी परफेक्ट है करके। और तभी CEO बोलता है फिर एक दिन क्या हुआ कि मैं तुम लोगों के बिना नहीं रह सका और मैंने अपना सब कुछ रिस्क पे दांव पे लगा के तुम लोगों के पास वापस आ गया। तो ये बोलता है परफेक्ट प्लान है। और ये बोलता है कि ठीक है हमें थोड़े और डिटेल्स की ज़रूरत है और फिर एकदम परफेक्ट हो जाएगा। एग्ज़ाम्पल के लिए जैसे कि और ऐसा जैसे कि सोचते सोचते क्या होता है दोनों एक दूसरे के करीब आ जाते हैं और उन दोनों के गाल ब्लश करने लगते हैं और CEO हमारे यी को किस कर लेता है। अब जब ये किस हो रहा होता है तो इनकी आंखें वगैरह सब बंद होती है और ये लोग अपने किस में खो जाते हैं। तभी हमारे यी को होश आता है और बोल उसको एकदम से याद आता है कि हमने सारी स्टोरीज़ तो बना ली जो जो हमें अपने ग्रैंड पेरेंट्स और पेरेंट्स को कहना है, लेकिन Rourou का क्या, हमें Rourou को भी तो गाइड करना पड़ेगा। और क्या तुम्हें लगता है कि Rourou इतने सारे लोगों को स्ट्रेंजर्स को देख के डर जाएगा करके, और ये बहुत ही टेरेबल होगा यदि वो इतने सारे लोगों को लिख के डर गया और रोने लगा तो। और मैं सोच रहा हूँ कि मैं जाके Rourou को Rourou को स्पेशल ट्रेनिंग दूँ और उसे सब कुछ समझा दूँ। तो CEO को समझ में नहीं आता है कि ये क्या बोल रहा है करके। और तभी ये ऐसा बोल के जल्दी से भाग जाता है, बोल के कि Rourou उठने वाला होगा, मैं जाके उसको समझाता हूँ। और तभी CEO बोलता है ये तो चला गया लेकिन मेरा क्या, मुझे कौन समझाएगा करके। तो फिर दिखाते हैं दूसरी तरफ कि हमारा Rourou जो है वो वहाँ पर सबके सामने ऐसे एक्टिंग कर रहा हो क्या करता है कि आप लोग मुझे Rourou Rourou बुला सकते हैं, मेरा जो फेवरेट करेक्टर है वो डकी प्रिंस है और मेरे पास जो लिमिटेड डकी प्रिंस टॉयज़ भी हैं, मतलब लिमिटेड एडिशन के, और मुझे जो है फ्राइड चिकन एंड चिप्स खाना पसंद है करके। अब CEO, ग्रैंडफादर, Rourou एक टेबल पे बैठे होते हैं और Rourou ये सारी बातें ये सबको बता रहा होता है और ये भी बताता है कि मुझे स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम खाना पसंद है और मुझे वेजिटेबल्स खाना बिल्कुल पसंद नहीं है और मुझे सारे अल्फ़ाबेट्स भी आते हैं, मतलब उसने ए बी सी डी सीखा था तो वो सबको बता रहा है कि उसे ए बी सी डी भी आता है और वो बोलता है कि वो गिनती भी कर सकता है। तो जो दादाजी होते हैं वो थोड़ा सा हम हम करते हैं और बोलते हैं कि आ, आ, उसकी तरफ ध्यान दे। और तभी बोलते हैं कि जब वो पैदा हुआ था तो उसका हेल्थ अच्छा नहीं था, इसीलिए हम लोगों ने Rourou के बारे में किसी को बताया नहीं। और तो Rourou भी बोलता है हाँ हाँ मेरा हेल्थ अच्छा नहीं था, आ, लेकिन असल में जिस आदमी का हेल्थ अच्छा नहीं होता वो थोड़ा सा डल सा साउंड करता है, तो यह दुखी भी होता है। लेकिन यहाँ पर तो हमारा Rourou एकदम एनर्जेटिक लग रहा था, लाउड बोल रहा था और उसमें सारी एनर्जी कूट कूट के भरी थी। आ, तो सारे लोग बात करने लगते हैं और खुसफुस करते हैं कि सीरियसली यदि ये बच्चा अपने बेस्ट हेल्थ में नहीं था तो अभी ये इतनी तेज़ी से और इतनी ज़ोर ज़ोर से चिल्ला के कैसे बोल सकता है करके। तो दादाजी बोलते हैं कि इसकी बच्चे की रिकवरी रिकवर हो गया है अपने हेल्थ प्रॉब्लम से और इसीलिए हमने इसको अब्रॉड भेजा था जिससे कि वहाँ पर अच्छे से रिकवरी कर सके। तो Rourou भी मुंडी हिला के बोलता है यस राइट, मैं अब्रॉड में था। तो दादाजी बोलते हैं Rourou अभी अभी यहाँ पर आया है। और CEO अपने मन में सोच रहा होता है कि ये ने तो कहा था कि वो Rourou को ट्रेनिंग देगा, ये किस तरह की ट्रेनिंग दी है कि Rourou तो एकदम एनर्जेटिक दिखाई दे रहा है, कोई नाटक वाटक नहीं, कौन बिलीव करेगा कि Rourou बीमार था इसीलिए इसका इंट्रोडक्शन अभी तक लोगों को नहीं कराया गया। आ, और Rourou अपने मन में बहुत ही ज़्यादा सोच प्राउड फील कर रहा होता है और सोच रहा होता है कि मैंने सब कुछ किया जो यी ने मुझे कहा और I am the best, मैं बहुत अच्छा हूँ इन सब चीज़ों में। और तभी वो याद करता है कि कैसे यी ने उसे समझाया था कि तुम्हें ग्रेट ग्रैंडपा और फैंग फैंग से और स्ट्रेंजर्स के सामने तुम्हें पोलाइटली बिहेव करना पड़ेगा और जैसा भी ग्रैंडफादर कहेंगे तुम्हें वैसा ही एग्री करना पड़ेगा और तुम्हें दूसरों को ये भी दिखाना पड़ेगा कि तुम कितना आ, सोच विचार करने वाले बच्चे हो करके। तो Rourou सब चीज़ों के लिए एग्री कर देता है, बोलता है ओके। तभी ये बोलता है कि भूलना मत, फैंग फैंग को सबके सामने डैडी बोलना, यानी सबके सामने Rourou को फैंग फैंग को डैडी बोलना है। तो Rourou एकदम से CEO के गले में आ, मिल जाता है और डैडी करके उसको पुकारता है। और जैसे ही वो डैडी बोलता है सब लोग उन लोगों को देखने लगते हैं और बोलते हैं देखो बच्चे ने डैडी डैडी कहा है। अब ग्रैंडफादर को लगता है कि ये सिचुएशन थोड़ी सी अजीब सी होती जा रही है, तो वो फिर से अपना गला साफ करते हैं एम एम करके और बोलते हैं कि मैंने Rourou को अपनी फैमिली में रजिस्ट्री करवा दी है और मैं बाद में Rourou को ऑफिशियली सबके सामने मिलवाऊँगा। और लेकिन आ, मुझे नहीं पता था कि मीडिया पहले ही ये सारे न्यूज़ कैप्चर कर लेगी और इसीलिए मैं आप लोगों को अभी फॉर्मली Rourou से मिला रहा हूँ करके। तो ये जो आंटी होती हैं ये अपने मन में सोचती है कि अरे Rourou को पहले ही अपने फैमिली ट्री में रजिस्टर कर दिया है। तभी ग्रैंडफादर बोलते हैं कि Rourou अपनी ग्रेट आंट यून यूलिंग से मिलो। तो Rourou वहाँ पर बोलता है हाय ग्रेट आंट करके, जिनके बाल पीले हैं वो यूनलिंग है करके। फिर दादा बोलते हैं अपनी नेक्स्ट आंट से मिलो करके।
तभी वो जैसे ही बोलता है कि मिलो, उससे पहले ही ये हमारी जो पीले बाल वाली औरत है वो बोलने लगती है कि डैड यदि आप कितना भी सच बोलें ये लेकिन बहुत ही वियर्ड है कि सडनली एक बच्चा हमारे फैमिली में आ जाता है और मैं जिनियाओ की फ़र्स्ट आंट हूँ एंड और ये जो है हमारी फैमिली है और हमसे इतनी बात बड़ी बात कैसे छुपा रख सकते हो। तो ये आंटी का बेटा भी बोलता है हाँ। तो जिन याओ के पास पहले से ही बच्चा है, जबकि उसकी शादी नहीं हुई, तो शादी से पहले ही उसके बच्चा है। और ये एक प्रॉब्लम वाली बात नहीं है कि हम लोगों को कैसे एक्सप्लेन करेंगे। तो कुछ वहाँ पर और भी लोग बैठे होते हैं, वो कानाफूसी करते बोलते हैं हाँ हाँ ये बात सही बोल रहा है, जिन याओ शादीशुदा भी नहीं है और उसके पास एक बच्चा है जो कि ऑलरेडी तीन चार साल का है। मुझे तो समझ में नहीं आता कि आजकल के यंग पीपल कैसे हैं करके। दूसरा बोलता है हाँ मुझे भी नहीं समझ में आता है, और देखो उसने बच्चे को कैसे कैजुअली वो अपने साथ वापस भी ले आया। अब क्या होता है, ये तीनों बैठ के सोच रहे होते हैं कि अब क्या होगा। तभी इनकी छोटी आंटी बोलती है कि जिनयाओ तुम्हारा जो बच्चा है वो तीन या चार साल का दिखता है और ये बहुत ही यंग है करके। और अपने मन में सोचती है कि ऐसा कैसे पॉसिबल हो गया कि जिनयाओ के पास बच्चा है, मैंने तो सारे रिकॉर्ड्स देखे थे और वहाँ पर कोई ये किसी औरत से तो मिला नहीं था, और मैंने इसका जो फर्टिलाइज एग था जो हॉस्पिटल में जमा था वो भी किसी और के नाम से जमा था और मैंने उसे चोरी कर लिया था। तो बिग हेड जो है वो रियल बच्चा है करके, जो इनका जो बिग हेड बच्चा है वो सोच रही है कि यही उनका बच्चा है और ये CEO का बच्चा है, पर बिग हेड CEO का बच्चा नहीं है। और तभी दूसरे लोग खानापूसी करते हैं और बोलते हैं हाँ ये आ, सही बोल रही है कि जिनयाओ जो है अभी भी बहुत यंग है और उसका जो बच्चा है वो ऑलरेडी इतना बड़ा हो गया है और इसके पास क्या ये लीगल एज आने से पहले ही ये बाप बन चुका था क्या। और तभी CEO बोलता है कि ये मेरा प्राइवेट मैटर है और मैं नहीं इस सोचता कि मुझे अपने प्राइवेट लाइफ के बारे में किसी को भी कुछ भी एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है। और वो बोलता है कि मुझे माफ़ करें आप लोग, और Rourou जो है वो वाकई में मेरा बायोलॉजिकल सन है। और तभी कोई पूछता है डिटेल्स दो, तो ये जो इनका कज़न है वो बोलता है आ, मुझे सारी तुम्हारी स्टोरी पता है और मुझे ये भी पता है कि तुमको आदमी आदमी पसंद है, क्या ऐसा नहीं है। तो CEO देखता है उसको और सारे लोग भी देखते हैं और दादाजी एकदम से शॉक हो जाते हैं और बोलते हैं अपना मुंह बंद करो। और तभी इसका कज़न बोलता है कि क्या मुंह बंद करो, मैं आप लोगों को सच्चाई बता बता रहा हूँ और तुम लोग इसको कवर क्यों कर रहे हो ग्रैंडफादर। और।
इसे तो कभी भी फैन ग्रुप में होना ही नहीं चाहिए था, ये फ़ैन ग्रुप को डिज़र्व नहीं करता। तो सब लोग CEO के ऊपर उंगली उठा रहे होते हैं और CEO Rourou को अपनी गोद में लेके खड़ा होता है और उस एकदम से उसका मुंह काला सा पड़ जाता है क्योंकि उसे ये सब अच्छा नहीं लग रहा होता है। तभी उसका कज़न बोलता है कि मुझे तो CEO को देख के ही लगता है डिस्गस्टिंग फील होता है करके।
दादाजी जो हैं बहुत गुस्से में आ जाते हैं और बोलते हैं कि तुम लोग क्या नॉनसेंस बात कर रहे हो, तुम लोग अपना मुंह बंद रखो। और तभी उनका कज़न बोलता है कि ग्रैंडपा आप क्यों इतना मैड हो रहे हो हम लोगों पे, आ, यदि मैं गलत हूँ तो बताओ मुझे, आ, आप खुद जिन याओ से पूछ लो करके आ, आ, कि आ, मुझे चुप होने के लिए कह रहे हो, उससे अच्छा आप जिन याओ से पूछो। तभी वहाँ पर बैठे हुए लोग खुसुर फुसुर करने लगते हैं कि मुझे विश्वास नहीं हो रहा है कि जिन याओ को आदमी पसंद है करके। आ, और तभी दूसरा आदमी बोलता है कि आजकल ये ट्रेंड है, ट्रेंड है यंग पीपल्स के बीच में। आ, और तभी वो ये भी बोलता है कि मुझे समझ में नहीं आता है कि इस सब चीज़ों में गलत क्या है। आ, और CEO ना Rourou के कान बंद कर देता है कि Rourou ये सब बातें ना सुने। आखिरकार Rourou छोटा बच्चा है, तो कभी कोई पूछता है कि क्या वो बीमार है क्या, आ, और तभी इसका कज़न बोलता है कि हम लोग कैसे इसको कंपनी चलाने दे सकते हैं करके। तभी जो CEO होता है वो बोलता है कि Rourou तुम्हें याद है कि एक अंकल थे जिन्होंने ग्लासेस पहने थे, यानी कि हमारे CEO का मैनेजर। और तो बोलता है कि देखो वो बाहर ना हॉल में वेट कर रहे होंगे और उन्होंने तुम्हारा फेवरेट स्नैक्स और केक्स लेके आए होंगे, तो ऐसा क्यों नहीं करते कि तुम उनको तभी CEO बोलता है कि Rourou तुम्हें एक अंकल याद है जिन्होंने बाहर ग्लासेस पहने हुए थे, वो बाहर तुम्हारा हॉल में वेट कर रहे होंगे, तुम ऐसा करो कि वहाँ जाओ और उनको ढूंढो, वो तुम्हारे लिए स्नैक्स लेके आए होंगे, केक्स और पेस्ट्री लेके आए होंगे। तो Rourou जो है बोलता है ओके, और बहुत हैप्पी हो जाता है और CEO की गोदी से उतर के भागने लगता है। और तभी जाने से पहले बोलता है कि फैंग फैंग तुम जल्दी कर लेना अपना काम ख़त्म, मैं तुम्हारे लिए थोड़ा बहुत स्नैक्स बचा के रखूँगा। तो CEO बहुत खुश होता है और बोलता है ठीक है करके। अब CEO को गुस्सा आता है और वो अपना सही रूप दिखाता है। तभी उसकी बड़ी आंट बोलती है कि जिन याओ तुम इस तरह की बात हम सबसे कैसे छुपा के रख सकते हो, और तुम्हें पहले ही बता देना चाहिए था कि तुम लड़कियों में इंटरेस्टेड नहीं हो, तुम लड़कों में इंटरेस्टेड हो और तुम्हारे पास एक बच्चा भी है।
और चूँकि तुम आदमियों में इंटरेस्टेड हो तो भी तुम वो क्वीन फैमिली की लड़की को देख रहे थे, बेचारी वो पुअर लड़की। और जब उसे पता चलेगा कि तुम लड़कियों में नहीं आदमियों में इंटरेस्ट हो तो इंटरेस्टेड हो तो उसे कैसा लगेगा। और तभी इन दूसरे लोग बोलते कि हाँ हमें याद है कि जिन याओ जो है उसकी शादी तो क्वीन के साथ होने वाली थी और उसके ग्रैंडफादर ने भी ये बात सबको बताई थी। और तो क्या हम ये कह सकते हैं कि जिन याओ ने चीटिंग किया है करके। तभी वो लोग बोलते हैं क्या क्वीन फैमिली इस चीज़ को एक्सेप्ट करेगी। तो CEO बोलता है आप लोगों को इस चीज़ की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है और मैं और क्वीन जो हैं वो सिर्फ फ्रेंड्स हैं। तभी इनकी छोटी आंटी बोलती है कि हाँ ये ट्रू ट्रुथ है कि जिन याओ जो है उसका कोई इंटेंशन नहीं था क्वीन से शादी करने का, वो लोग सिर्फ फ्रेंड्स हैं और, और तो हमें इस बारे में बात करने की ज़रूरत नहीं है। और तभी CEO बोलता है कि हाँ ये सच है कि मैं एक आदमी के साथ प्यार करता हूँ और मैं उस आदमी के साथ लव में पड़ गया था पहली नज़र में ही, और जो पर्सन के साथ मुझे प्यार हुआ है वो पर्सन एक आदमी है। तो ये सब जो है मेरा पर्सनल मैटर है और इससे किसी का भी लेना देना नहीं है और मैं जो हूँ ये नहीं समझ पा रहा हूँ कि मुझे ये सब पब्लिकली क्यों कहना चाहिए और मैंने कभी ये सोचा नहीं था कि मैं ये सब छुपाऊँगा करके, और मैं बस Rourou के आइडेंटिटी को इस वक्त पब्लिकली अनाउंस नहीं करना चाहता था। ऐसा कह के ये मीटिंग यहीं पे ख़त्म हो जाती है। मीटिंग ख़त्म हो जाने के बाद CEO अपने दादाजी से बोलता है कि मुझे लगता है कि हमें यी को हायर करना चाहिए हमारे लेटेस्ट प्रोडक्ट्स को प्रमोट करने के लिए। तो दादाजी बोलते हैं अपना लक जो है ना ज़्यादा पुश मत करो आ, और अभी तक मैंने तुम दोनों को कोई ब्लेसिंग ब्लेसिंग नहीं दिया है करके। आ, और तुम तो CEO बोलता है कि लेकिन आपने तो कहा था कि आपको कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, तो इसका मतलब ये नहीं हुआ कि आप लोगों ने हमको एक्सेप्ट कर लिया है करके। तो दादाजी बोलते हैं लेकिन तो जो तुम्हारा कज़न जिनाओ है, यदि उसने सब लोगों के सामने ये नहीं बोला होता मीटिंग में कि तुम लड़कियों को नहीं आदमियों को पसंद करते हो, तो मैं थोड़ा इस बारे में समझ सोच सकता था। और तभी CEO अपने मन में सोचता है हाँ तो फिर मुझे उसका शायद धन्यवाद करना चाहिए। और दिखाते हैं कि CEO और दादा के बीच में कैसी फ़नी फाइट होती है। तो दादाजी बोलते हैं इनफ। और तभी CEO बोलता है कि दादाजी आप मेरी बात को सुनो, आ, मैंने सिर्फ ये प्रपोज़ल रखा है क्योंकि हमारे जो करंट इमेज है हमारे प्रोडक्ट की वो एकदम नई सी है और अभी ये का जो टॉपिक है वो बहुत ही हॉट टॉपिक है और उसकी नई मूवीज़ भी कुछ महीनों में आने वाली है।
तो यदि हम उसको अपना प्रोडक्ट लॉन्च करने के लिए रखेंगे तो हमें इससे इन दी एंड बेनिफिट ही होगा। और इसके अलावा जो नया साल शुरू होगा उसमें हम लोगों ने एक प्रोमो डील को भी साइन किया है जिसमें लिंगवाई होगी जो हमारे इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स को जो है प्रमोट करेगी। और यदि हम इस तरह यी को भी साइन कर लेते हैं और वो दोनों हमारे प्रोडक्ट को साथ में मिलकर प्रमोट करेंगे तो हमें बहुत ज़्यादा अटेंशन मिलेगा और यही तो हमें चाहिए करके। तो दादाजी थोड़ी देर सोचने लगते हैं और फिर बोलते हैं हाँ तुम सही कह रहे हो कि हमें इससे काफ़ी सारा बेनिफिट मिलेगा और हम, हमने कई बार अपना बिज़नेस जो है ऐसे ही आगे बढ़ाया है और ये कोई पर्सनल चीज़ नहीं है। और, और तभी दादाजी डॉक्यूमेंट्स पढ़ते हैं और बोलते हैं मुझे ऐसा लगता है कि कुछ चीज़ों को नज़रअंदाज कर दिया गया है, लेकिन मैं बता नहीं सकता कि किन चीज़ों को नज़रअंदाज कर दिया गया है। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि कैसे यी को बहुत सारे एंडोर्समेंट मिल रहे होते हैं। कोई बोलता है उसका गुड टेस्ट है, कोई बोलता है कि ये स्मार्ट नया स्मार्टफोन है नया वाला और मुझे भी चाहिए करके। और कुछ लोग बोलते हैं कि हम यी के लिए बहुत हैप्पी हैं, आई लव यू यी करके। और दिखाते हैं कि यी जो है वो कैसे फ़ोन का ब्रांड एम्बेसडर बना हुआ है और उसने कैसे न्यू प्रोडक्ट को लॉन्च करेगा करके। तो ये सब दिखा रहे होते हैं। अभी यी का शूट चल ही रहा होता है कि कैसे वो मतलब मेकअप कर रहा है, कैसे वो फ़ोन का ऐड कर रहा है और कैसे सब लोग उसे देख रहे होते हैं। और दूसरी तरफ यी की जो मम्मी होती हैं वो बोलती है कि हमारा यी कितना क्यूट दिख रहा है और बिल्कुल उसी तरीके से दिख रहा है जैसे हम लोग अपने यंग एज में दिखते दिखते थे। और तभी मिस्टर ही यी यी बोलते हैं, मिस्टर यी बोलते हैं कि इसने जो है तुम जो इतना अच्छा है दिख रहा है, इसने तुम्हारा चार्म जो है पिक किया है और ये सारा क्रेडिट तुम पे जाता है। तो मिसेस यी जो है बहुत ही खुश हो जाती है और बोलती है माय डियर, मुझे ऐसा लगता है कि मैं सबसे ज़्यादा हैप्पीएस्ट पर्सन हूँ इस पूरे वर्ल्ड में और मेरे जो पेरेंट्स हैं वो भी हेल्दी हैं, मैं मेरा जो हस्बैंड है वो मुझसे कितना प्यार करता है और मेरे बच्चे का जो कैरियर है वो भी अच्छा चल रहा है और जो मेरा ग्रैंडसन है वो तो बहुत ही ज़्यादा क्यूट है। तो मेरा जो फैमिली है बहुत ही परफेक्ट है और मुझे अब कोई भी रिग्रेट नहीं है अपनी इस ज़िंदगी से। मैं इस ज़िंदगी में अब बहुत खुश हूँ और इससे ज़्यादा बेटर तो मैं सोच भी नहीं सकती। क्या मैं सपने में हूँ? तो मिस्टर यी अपनी वाइफ का हाथ पकड़ते हुए बोलते हैं कि तुम कितनी सिली हो, ये कोई ड्रीम व्रीम नहीं है, ये सब रियल है और मैं चाहता हूँ कि तुम दुनिया की सबसे ज़्यादा हैप्पी औरत होकर के। अब ये दिखाते हैं कि अपने यंग एज में ऐसे दिखते थे। तो मिस्टर यी बोलते हैं कि मैं खुश हूँ यदि तुम खुश हो करके। और तभी दोनों बोलते हैं हब्बी, और दूसरा बोलता है वाइफी। और तभी बीच में से एक हाथ आता है और बोलता है कि एक सेकेंड सर रुकिए, मैं यहाँ पर अभी भी हूँ। तभी दोनों हस्बैंड वाइफ को याद आता है कि यहाँ पर एक आदमी और बैठा हुआ है और बोलते हैं अरे सॉरी सॉरी, हम तुम्हारे बारे में भूल गए थे। पर फिर वो बोलते हैं फिर अगेन करके मतलब क्या कहना चाहते हो। और तभी ये जो आदमी आता है वो मतलब कोई और नहीं, वो मिस्टर ही है, मतलब यी की मम्मी का भाई है। और तभी अपने मन में वो सोचता है कि क्या ये बात सही है कि तुम वाकई में मेरी बहन हो करके। तभी बहन बोलती है अरे तुम अभी तक यहीं पे हो। तो जो मिसेस यी यी का भाई है वो बोलता है मैं यहाँ आया हूँ क्योंकि मुझे तुम्हारी एक मदद चाहिए, मैं चाहता हूँ कि तुम यी को मनाओ और कि वो मेरा जो लेटेस्ट स्क्रिप्ट है जो मैंने उसके लिए लिखा है और वो बहुत ही हिट जाएगा और वो इस स्क्रिप्ट को मतलब इसमें एक्टिंग करने के लिए तैयार हो जाए और मैं जो हूँ उसको इंडस्ट्री में टॉप पोजीशन पे पहुँचाऊँगा और फिर कोई भी ना उसके स्किल्स को चैलेंज नहीं कर सकता है। तो ना मिसेस यी जो होती है वो उसका स्क्रिप्ट लेती है, उसको हवा में इधर उधर उड़ाती है और फेंक देती है और बोलती है क्या बकवास बात कर रहे हो। और हम, हम जब यंग थे, यंगर एज में, तभी तुम्हारी स्क्रिप्ट इतनी गंदी थी और जहाँ तक मैंने देखा है ये स्क्रिप्ट्स वगैरह तुमने कोई इम्प्रूवमेंट नहीं किया है, तुम सिर्फ इधर का टाइटल उधर कर देते हो और कुछ नहीं करते हो। तो ऐसे कह के एक्चुअली वो अपने भाई की बेइज्जती कर रही होती है और दूसरी तरफ जो मिस्टर यी हैं वो, वो जो स्क्रिप्ट को फेंक दिया होता है उसको वो पकड़ते हैं। और तभी मिसेस यी बोलती हैं कि मुझे इस स्क्रिप्ट को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, मुझे पहले से ही पता है कि ये स्क्रिप्ट जो बिल्कुल ट्रैश और बकवास है, तुम मेरा टाइम भी वेस्ट कर रहे हो और अपना टाइम भी वेस्ट कर रहे हो करके। और तभी वो स्क्रिप्ट को उठाते हैं और बोलते हैं कि हमें कोई डाउट नहीं है कि ये जो है एकदम ही बेकार सी स्क्रिप्ट होगी और इसमें कोई भी इस प्रकार के गार्बेज में कोई भी इन्वेस्टमेंट भी नहीं देगा और किसी को ये पसंद भी नहीं आना आएगा, तुमको ये बात पहले ही पता होनी चाहिए। अब ये सारी इतने कड़क और कड़वे शब्द सुनकर मिस्टर ही यानी जो मिसेस यी के भाई हैं तो उनके दिल को एक बहुत सी चोट लगती है और उन्हें एक बहुत बड़ा धक्का लगता है। और तभी मिसेस यी बोलती है कि इस सब में अपना टाइम वेस्ट करने की बजाय तुम अपने आप के ऊपर रिफ्लेक्ट क्यों नहीं करते, मतलब तुमने जो गलतियाँ की उसके बारे में सोचते नहीं क्यों नहीं हो। तो तुम अपने घर जाओ, अपनी बीवी के पा, पास जाओ और उनके साथ अपनी बीवी और अपने पेरेंट्स के साथ टाइम बिताओ करके और थोड़ा सा लिंग वाई के कैरियर के ऊपर भी ध्यान दो करके। और तुम जो हो एक फेलियर हस्बैंड हो और एक फेलियर सन हो, ऊपर से एक फेलियर फादर भी हो। अब इतने सारे फिर से कठोर शब्द सुन के इस बार तो मिसेस ई का भाई जैसे एकदम ही बेहोश सा हो जाता है, क्योंकि उसको इतने सारे तीर सब कटु शब्द वाले तीर उसके दिल पे लगे होते हैं करके। और तभी मिसेस ई फिर से बोलती है कि ऊपर से तुम ठीक है ये सब थोड़ा बहुत कंटिन्यू रख सकते हो, लेकिन तुम जो भी करो वो अपने दिल से करो। और तुम्हें पहले से पता था कि तुम्हारा टैलेंट ज़ीरो है, क्या तुम्हें ये बात पता नहीं थी? और तुम इतने समय तक जो थे अपने ही अंधविश्वास मतलब अपनी ही दुनिया में थे, और इतने सालों में तुम्हारी वाइफ तुमने कैसे इतना हार्ड लाइफ जिया है तुम्हें कुछ पता भी है? तुमने उसको पीछे छोड़ दिया अपने सपनों को कैच करने के लिए, और उसको बेचारी को जो कुछ तुम रायता फैला के गए थे उन सबको क्लीन अप करना पड़ा, और तुमने कभी भी उसको कोई ग्रेटिट्यूड नहीं दिखाया। यदि मैं उसकी जगह होती तो मैं तब तक तुमको छोड़ के भाग चुकी होती। तो मिस्टर यी बोलते हैं कि इट्स ओके वाइफ, तुम काम डाउन हो जाओ, और तुम एक ऐसी चीज़ हो जो सबसे ज़्यादा मेरे लिए मैटर करती हो, और मैं कभी भी कुछ बुरा नहीं होने दूंगा करके। और तभी मिसेस यी बोलती है मैं ठीक हूँ और बस मुझे मेरी बेस्ट फ्रेंड के लिए बुरा लगता है करके। और वो अपना हाथ उठाती है और भूसा बना के अपने भाई के सिर के ऊपर दे मारती है। अब बोलती है कि तुम मुझे तो बिज़नेस के बारे में कुछ नहीं आता है तो मैं उसको हेल्प नहीं कर सकती हूँ कंपनी रन करने में, लेकिन जो तुम हो एक बार बिजनेसमैन कहलाते थे तो तुम उसको ज़रूर हेल्प कर सकते हो। तो तुम ऐसे अपना टाइम ना फालतू की स्क्रिप्ट्स लिखने में बिताना बंद करो और कुछ अच्छे काम करो। अब ये सुन के तो बेचारे भाई का और भी बुरा हाल हो जाता है और वो अपनी बहन को देख ऐसे रूप में देखने लगता है कि बहन बहुत पावरफुल हो गई है और फिर से एक घूसा पेल देगी उसको। तो उसकी बहन बोलती है अब तुम घर जाओ। अब जो मिस्टर ही हैं जो हमारे यी की माँ के भाई हैं, बेचारे से सैड हो जाते हैं और सोचते हैं कि जो इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री है उसे मेरी ज़रूरत नहीं है करके। और फिर मिसेस यी जो है गहरी सांस लेती है और बोलती है जो हम लेकिन हमारी फैमिली को तुम्हारी ज़रूरत है। तब उसके भाई की आंखें खुली रह जाती हैं। अब दिखाते हैं यी को कि आ, मेरा कलर, मेरा स्टाइल और ये फ़ोन का ब्रांड, मैं यहाँ ब्रांड का नाम तो नहीं लूँगी क्योंकि मैं किसी ब्रांड को प्रमोट नहीं कर रही हूँ भाई, चाहे ये फेक ब्रांड हो या रियल ब्रांड हो। तो वो फ़ोन दिखाते हैं और वो फ़ोन को आ, मतलब प्रमोट कर रहा है। तभी आ, बोलता है ये अपने ऐड में कि आप लोग ये डिज़र्व करते हैं, और तभी उनका डायरेक्टर बोलता है ठीक है कट, सबसे परफेक्ट सीन हुआ है। और।
तभी लड़की आती है और बोलती है कि मिस्टर ये आप थोड़ा सा वाटर पीजिए करके। तो ये बॉटल लेता है और बोलता है थैंक यू। और जो कोरियोग्राफर होता है वो बोलता है मिस्टर ई हमको थोड़ा सा रीशूट करना पड़ेगा, लेकिन आप जो थोड़ी देर के लिए ब्रेक ले सकते हो करके। तो ये बोलता है ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं है। तभी फ़ोन लाके एक लड़की देती है और बोलती है कि मिस्टर ये ये आपके लिए है और ये मास्टर फैंग ने की का है करके। तो ये फ़ोन उठाता है और बोलता है हेलो। तो CEO पूछता है कि तुम्हारा शूट कैसा चल रहा है, क्या वो ठीक चल रहा है करके। और तभी ये बताता है हाँ ठीक चल रहा है, लेकिन मुझे अभी थोड़ी देर का ब्रेक मिला है, उसके बाद फिर से मुझे रीशूट करना है, कुछ सीन्स बाकी हैं करके। और क्या तुम मुझे लंच पे ज्वाइन करना चाहोगे करके। तो CEO बोलता है कि यहाँ पर काफ़ी सारे गुड रेस्टोरेंट है मेरी कंपनी के बाजू में, तो मैं तुमको पिक कर लूँगा और फिर हम दोनों एक साथ लंच करेंगे। अब CEO के भी मन में धुक धुक सा हो रहा होता है और बहुत उनको पिंक पिंक सा सब कुछ ब्लश ब्लश हो रहा होता है। और CEO बोलते हैं कि मैंने तुम्हें मिस किया, आई मिस यू. और तभी ना हमारा ये बहुत शर्मीला है तो जल्दी से फ़ोन रखता है, बोलता है ऑल राइट ऑल राइट, तुम मुझे कॉल करना और मैं भी तुम्हें कॉल करूँगा जब यहाँ मेरा काम ख़त्म हो जाएगा। और बाय कह के वो फ़ोन रख देता है। और उसके बाद दिखाते हैं कि ये को बहुत ही ज़्यादा खुशी हो रही होती है, वो ब्लश भी कर रहा होता है, स्माइल भी कर रहा होता है और बहुत प्यार भरी नज़रों से फ़ोन को देख रहा होता है। तभी आदमी आता है और बोलता है इस तरफ चलिए, तो वो बोलता है आपके जाने के बाद। तो फिर दूसरा आदमी बोलता है कि मिस्टर ये हमारी जो कंपनी है आ, वो पहले ही बार आई है करके और हम लोग आपका शूटिंग प्रोग्रेस जो है चेक करना चाहते हैं। तो ये बोलता है ओके। और तभी दूसरा आदमी बोलता है इस तरफ चलते हैं करके। अब ये लोग कोई और नहीं है, ये हमारे CEO की छोटी आंट अपने साथ कुछ आदमियों को लेके आती है और ये सब नाटक करती है। और तभी दूसरा आदमी बोलता है कि आप उन लोगों को ग्रीटिंग करना चाहते हो क्या, तो ये बोलता है ओके। और वो उन लोगों से मिलता है और बोलता है हेलो करके, मैं ये हूँ और मैं ब्रांड एम्बेसडर हूँ फैंग ग्रुप के न्यू प्रोडक्ट का। और तभी ये छोटी आंटी बोलती हैं कि हाँ आप कितने पोलाइट आदमी हैं, आपसे मिलके खुशी हुई और हम जो है ओवरसीज़ वाले डिपार्टमेंट से हैं और हमें माफ़ करना, हमने आपका शूट जो है वो इंटरप्ट कर दिया है। तो ये बोलता है नहीं नहीं कोई बात नहीं है। और, और अपने मन में सोचता है कि इसका नाम भी जो है, इसका सरनेम भी फैंग है, तो इसका मतलब ये किसी तरीके से CEO से रिलेटेड है। और तभी ये औरत बोलती है कि मैंने आपके बारे में बहुत कुछ सुना है करके और तुम CEO के फ्रेंड हो ना, तो मैं उसकी यंगेस्ट आंट हूँ और तुम मुझे जो है आंट यूयान कह सकते हो करके। और तभी ये अपने मन में सोचता है कि अच्छा ये CEO की आंट है। और तभी बोलती है कि तुम अभी ब्रेक पे हो और ये शूटिंग बहुत ही टायरिंग हो गई होगी और अभी भी हमारे कुछ शूट्स बचे हैं करके। और तभी ये बोलता है वेल हमारे भी कुछ रीशूट्स बचे हैं। तो बाजू में आदमी बोलता है इट्स ओके, आप मिसेस फैंग के साथ यदि कहीं जाना चाहते तो आप जा सकते हो, हम ना किसी और दिन शूटिंग कर लेंगे। तो ये बोलता है ठीक है फिर। तो मेरी छोटी आंटी जो है वो लेके आती है, बोलती है आओ बैठो और इसे अपने घर जैसे ही समझो, और हमें जो पहले से ही CEO ने तुम्हारे और उसके रिलेशनशिप के बारे में बताया है, हमारे पूरे फैमिली में तुम्हारे बारे में पता है करके। और ये आजकल का ज़माना जो है वो तुम जैसे यंग लोगों से ही बिलोंग करता है। अब हम लोग तो बहुत ओल्ड हो चुके हैं, अब चूँकि तुम दोनों एक साथ हो तो तुम लोगों को एक अच्छी ज़िंदगी जीनी चाहिए। मैं तुम दोनों को अपने बेस्ट विशेस देती हूँ। तो ये थैंक यू बोलता है और उससे ज़्यादा कुछ नहीं बोलता है। और अपने मन में सोचता है कि जिन याओ ने अब फिर से अपने आप ही कुछ कर लिया और मुझे कुछ बताया भी नहीं, मैं तो अचानक ऐसे पकड़ा गया, मैं तो पहली बार इनके फैमिली से मिला हूँ और मैं ना घर जाके उसे ज़रूर बदला लूँगा, उसे इसकी कीमत चुकानी ही पड़ेगी। और तभी ये मिसेस छोटी आंटी बोलती है कि मुझे बच्चे बहुत पसंद है और मुझे मेरे पास एक छोटा बच्चा है जो अभी कुछ समय पहले ही हुआ है, बहुत ही क्यूट और नॉटी है और वो एक छोटा लड़का है, और यदि तुम्हारे पास कुछ टाइम हो तो तुम ज़रूर आके मिल सकते हो, मैं तुम्हें इनवाइट करना चाहूँगी। तुम और जिन याओ Rourou के साथ आ सकते हो हमारे घर पे विज़िट करने के लिए, और मैं चाहूँगी कि तुम्हें मैं अपने बच्चे से इंट्रोड्यूस करूँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पर इस औरत को पता चल चुका है कि जो बच्चा इसके पास है वो CEO का नहीं है, तो वो अपने कनेक्शंस यी के साथ स्ट्रॉन्ग बनाने की कोशिश कर रही है कि वो बाद में यी का फ़ायदा उठा सके करके। आइए आगे दूसरे चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं। अब क्या होता है कि CEO की छोटी आंट बोलती है कि मैं आप लोगों को अपने बच्चे से मिलवाना चाहती हूँ, और ये बात जो है ही खाना खाते हुए CEO को बताता है कि तुम्हारी छोटी आंट ने ऐसा ऐसा कहा है करके। तो CEO बहुत गहरी सोच में होता है और बोलता है मेरी आंट ने तुमको सच में बुलाया है अपने घर में, वो भी पहली बार, और वो भी अपने बच्चे से मिलाने के लिए, कुछ सही सा नहीं लग रहा। तो CEO सोचता है कि मेरी आंट ने तो अपने उसके खुद के बच्चे के बारे में अनाउंसमेंट किया था, लेकिन तब भी उसने किसी को अपने घर में नहीं बुलाया था, तो फिर अब क्यों वो यी को अपने घर में बुला रही है जबकि वो किसी और को नहीं बुला रही, लेकिन सिर्फ यी को बुला रही है।
और तभी ये बताता कि वो बहुत ही एक्साइटेड दिख रही थी तो मैं उसे नहीं नहीं कह सकता। और उसने हम का, मुझे कहा है कि तुम और CEO और Rourou सब साथ में आना और, और उस दिन आना जब मेरी छुट्टी हो करके, तो ये ठीक रहेगा क्या? तो CEO बोलते हैं श्योर, तुम मुझे बता देना कि किस दिन चलना है, हम लोग साथ में चलेंगे। तो ये खुश हो जाता है, बोलता है ओके। लेकिन CEO अपने मन में सोचता है कि आंट यू, यू यान जो है वो एक जेंटल वुमेन है और उनका एटीट्यूड भी अच्छा है, लेकिन मैंने कभी भी उसको इतना एक्साइटेड नहीं देखा है, तो क्या चल रहा है उनके दिमाग में। और मैंने कभी भी उनको मेरे और यी के रिलेशनशिप के बारे में नहीं बताया, और ये बहुत ही नॉर्मल नहीं होगा यदि उनको अपने आप ही कुछ पता चलेगा। और, और कभी भी वो नॉर्मली ना फ़ोटोशूट्स पे भी नहीं जाती हैं, तो वो क्यों ऐसे गई और जाके उसने यी से बात की और उसको अपने घर में भी बुलाया, और ये सब जो है उनके करेक्टर के एकदम ख़िलाफ़ है। वो बहुत ही स्ट्रेंजर जैसा बिहेव कर रही हैं, और ये हमारे फैमिली में सबसे स्ट्रेंज औरत भी है, और इसने मुझे कभी भी अपने घर में नहीं बुलाया, लेकिन फिर यी को बुलाया है करके। CEO अपने ही ख्यालों में डूबा होता है। तभी ये बोलता है कि जिन याओ जिन याओ। तो CEO रियलिटी में वापस आता है। तो CEO बोलता है कि तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है, क्या तुम मुझे इग्नोर कर रहे हो? तो CEO बोलता है तुम ये क्या कह रहे हो? तो ये बोलता है मैं तुमसे तुम्हारी फैमिली के बारे में पूछ रहा हूँ और तुमने बिना कंसल्ट किए ये कर दिया, और तुमने नहीं कहा था कि हम लोग सब चीज़ें स्लोली एक साथ फिंगर आउट करेंगे। और तभी CEO बोलता है नहीं, तुम्हें कुछ गलत फहमी है, मैं तुम्हें बताने ही वाला था, लेकिन इससे पहले मैं तुम्हें बताऊं मेरी आंटी ने तुम्हें बता दिया। और याद करता है कि कैसे वहाँ पर उसके कज़न ने उसको कहा था कि वो आदमियों से प्यार करता है, और उसे ये भी याद आता है कि Rourou ने कैसे उसको डैडी बुलाया था। और फिर वो बताता है कि जब मैं Rourou को अपने फैमिली मेम्बर्स से मिला रहा था तो मेरे कज़न ने मेरे साथ क्या किया करके, और मुझे एकदम से आ, आ, क्या कहते हैं प्रिपेयर नहीं था जब ये सब हुआ, लेकिन थैंकफुली ग्रैंडपा ने मुझे कवर अप कर लिया और तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत है नहीं है करके ये सारी बातें हमारे फैमिली से कभी भी बाहर नहीं जाएगी। तो ये पूछता है कि जिन हाओ को कैसे पता चला हमारे बारे में, मतलब इसके कज़न को कैसे पता। तो CEO बोलता है एक्चुअली मुझे भी इसके ऊपर थोड़ा सा शक हो रहा है कि ये जो सारे र्यूमर्स फैले थे तुम्हारे बारे में, हो सकता है इसी ने फैलाए हों और मैं थोड़ा बहुत सर्टन भी हूँ करके। और उसने आज मुझे कहा कि मैं मैन लवर हूँ करके, और उसके पास डेफिनेटली डेफिनेटली कोई प्रूफ तो होगा। और सारे जो रिपोर्टर्स थे उन लोगों ने सब इस तरह की अफवाह फैलाई, तो उन सब के पीछे भी मेरा कज़न ही हो सकता है। तो ये बोलता है लेकिन उसको मेरे पीछे आने की क्या ज़रूरत थी, मैंने तो कभी उसके साथ कुछ बुरा नहीं किया। और तभी CEO बताता है कि तुम्हें याद है कि वो लिंगवाई के पीछे पड़ा हुआ था और उसको पटाने के पीछे, लेकिन तुम लिंगवाई के बहुत क्लोज़ थे, हो सकता है उसने ऐसा सोचा हो कि तुम उसके बॉयफ्रेंड वगैरह हो और ये इस मिसअंडरस्टैंडिंग में उसने ऐसा सब कर दिया हो, और इसके अलावा मुझे कोई और रीज़न नज़र नहीं आ रहा है। और तभी वो बोलता है लेकिन उसने कभी भी ये नहीं, लेकिन उसी टाइम पे उसने ये भी नहीं सोचा कि यदि वो ऐसा करेगा तो हमारे दोनों फैमिलीज जो है Rourou की आइडेंटिटी के बारे में स्टेटमेंट्स निकालेंगे करके। और क्या कहते हैं, अब मीडिया भी सब इसी सब बातों में आ, क्या है ध्यान लगा रही है करके। तभी ना ये को गुस्सा आता है, वो अपनी मुट्ठी को टेबल पर मारता है, बोलता है ये किस तरह का आदमी है। आ, और यदि जिन हाओ किसी के पीछे जाएगा तो कितना बुरा होगा, लेकिन एक तरीके से ये लकी नहीं भी है और इसके ऐसे करने से मेरा कैरियर बर्बाद हो सकता था। और इतना ही नहीं, और वो दूसरों के लाइफ को भी, मतलब जो CEO का कज़न है वो दूसरों के लाइफ को भी डिस्ट्रॉय कर सकता था। तो CEO ये का हाथ पकड़ता बोलता है तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अब हमें पता है कि कौन ये सब कर रहा है तो हम उसको इतनी आसानी से जाने नहीं देंगे, मैं कोई ना कोई रास्ता निकाल लूँगा। और तभी CEO बोलता है कि वो तुम्हारे और Rourou के पीछे है करके, और इस बार उसने वाकई में लाइन को क्रॉस कर दिया है करके। अब दिखाते हैं कि ये जो है वो बोलता है क्या ये बिल्कुल ठीक होगा कि मैं तुम्हारे ऑफिस जाऊँ, लोग हमारे बारे में गॉसिप करेंगे। तो CEO बोलता है इसमें कौन सी बड़ी बात है, जस्ट रिलैक्स। और वो लोग सोचते हैं कि हम लोग फ्रेंड हैं और अब तुम जो हो वैसे भी ही फैमिली के मेंबर हो करके। तो ये बोलता है ठीक है तुम कहते हो तो मैं रिलैक्स हो जाता हूँ। अब क्या होता है ये दोनों हाथों में हाथ पकड़ के निकल पड़ते हैं और आसपास के जितने भी लोग होते हैं इनको बोलते हैं good morning mister Fang, good morning mister Fang करके सब लोग इन दोनों को ग्रीट कर रहे होते हैं। अब CEO और ये अकेले होते हैं और ये पूछता है कि तुम क्या कर रहे हो, और CEO एकदम से ये को दीवार से चिपका देता है, उसकी कमर में हाथ डालता है और बोलता है मैंने तुम्हें बहुत ज़्यादा मिस किया और हम कितने दिनों से एक दूसरे को देखा भी नहीं है करके, और दोनों ही ब्लश कर रहे होते हैं। तो और ये सिचुएशन ऐसी सिचुएशन में बहुत शाय हो जाता है तो वो हमेशा इन चीज़ों को अवॉइड करने की कोशिश करता है। तो वह अवॉइड करने के लिए कहता है कि तुम कुछ ज़्यादा ही बना चढ़ा के बोल रहे हो, हमने वीडियो चैट पे बात तो की थी, ऊपर से हम रोज़ ही करते हैं बात। तो CEO बोलता है नहीं मैं सीरियस हूँ। तो वो यी को और कॉर्नर करता है और उसके और करीब जाता है। तो यी बोलता है अरे पहले मुझे जाने दो। तो CEO बोलता है नहीं मैं तुम्हें नहीं जाने दूँगा। और फिर दोनों एक दूसरे का बहुत करीब हो जाते हैं। तो ये बोलता है कि मेरे को अभी भी रीशूट करना है आफ्टरनून में, तो तुम ऐसा नहीं कर सकते हो करके। लेकिन CEO कहाँ सुनने वाला था, वो यी को कस के गले लगा लेता है और दोनों एक दूसरे से चिपक के खड़े हो जाते हैं और धीरे से यी को CEO किस करता है और उससे पूछता है कि क्या तुमने मुझे मिस किया करके, तो तुम मुझे बताओ कि क्या तुम्हें मेरे मेरे जैसा फील होता है क्या। तो ये तो शाय है, वो ब्लश करने लगता है और बोलता है हाँ। तो जो CEO है खुश हो जाता है ये सुन के और यी का हाथ अपने हाथ में लेता है और बोलता है ये हुई ना बात करके। और मेरे ऑफिस में ना एक प्राइवेट रूम भी है, तुम चाहो तो वहाँ पर जाके रेस्ट कर सकते हो जब तक तुम्हारा शूटिंग स्टार्ट नहीं होता। तो ये हाँ बोल देता है। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि हमारा यी और CEO और Rourou सब दरवाज़ा खटखटाते हैं क्योंकि इनको CEO की छोटी आंट ने बुलाया था, तो ये लोग उनके घर पे विज़िट करने गए हैं। अब चूँकि विज़िट करने गए हैं तो किसी के घर में खाली हाथ नहीं जाते, तो ये लोग गिफ्ट भी लेके गए हैं। तो हमारा ये जो है बेल बजाता है और तभी ये पीछे मुड़ के बोलता है कि ऐसा क्यों नहीं करते कि तुम रिंग करो बेल, मुझे थोड़ा नर्वस फील हो रहा है। और तो CEO बोलता है लेकिन मैं थोड़ी ना मेरी आंट से मिला था, तुम मेरी आंट से मिले थे और वो एक जेंटल लेडी है। तो ही थोड़ा सोचता बोलता है लेकिन आ, मैं उनको ठीक से जानता नहीं हूँ और पहली बार ही मिला था और वो हमारा ऑफिशियल विज़िट था और, और मैं थोड़ा सा नर्वस फील कर रहा हूँ। और तभी CEO बोलता है लेकिन मैं गिफ्ट और Rourou को पकड़ के खड़ा हूँ। तो ये बोलता है ओके ओके फ़ाइन। और फिर से वो अपनी उंगली ले जाता है और बेल को दबाता है और तभी हमारी जो ये आंट होती है ना वो अंदर सीसीटीवी कैमरा में सब देख रही होती है और उसका जो मूड है ना थोड़ा ख़राब हो रहा होता है इनकी ये हरकतें देख के कि यू रिंग द बेल और यू रिंग द बेल, मतलब तुम घंटी बजाओ तुम घंटी बजाओ करके। तो दोनों और Rourou और ये अपना फिंगर्स बढ़ाते हैं और रिंग करते हैं।
और Rourou बोलता है कि तुमसे नहीं बनता तो कोई समस्या नहीं है, मैं कर देता हूँ, मैं घंटी बजाने में बहुत एक्सपर्ट हूँ करके। और तभी दरवाज़ा खुलता है और ये आंटी बोलती है कि Rourou ये अंदर आओ। तो ये बोलता है आपसे मिलकर खुशी हुई। तो CEO बोलता है हेलो आंट करके, और Rourou भी हाय बोलता है। और ये आंटी जो है सबको अंदर बुलाती है। अब तीनों बेचारे बैठे होते हैं, जिसमें हमारा जो CEO होता है वो सब रिलैक्स होता है और हमारा Rourou जो है तो वो सबसे ज़्यादा रिलैक्स होता है क्योंकि उसका फोकस सिर्फ खाने में ही रहता है। लेकिन हमारा यी जो है वो नर्वस हो रहा होता है। और तभी क्या होता है, वो लोग देखते हैं कि आंटी ना एक बच्चे के साथ और अपने हस्बैंड के साथ बाहर आई हैं और वो बोलती है कि देखो यहाँ है मेरा बेबी और ये जो है अभी थोड़ी देर पहले ही सो के उठा है करके। तो Rourou भी देखता है और तभी यी और CEO भी जो है बेबी को देखते हैं। और बेबी को देखते हैं तो आंटी बोलती है कि तुम्हें नहीं लगता कि ये बच्चा कितना क्यूट है? तो CEO बोलता है हाँ श्योर, ये बहुत क्यूट है। लेकिन यी की आंखें फटी की फटी रह जाती है और वो कुछ सोचने लगता है। अब देखिए इस बच्चे के बाल भी थोड़े नीले नीले से हैं और अपने यी के बाल भी थोड़े नीले नीले से हैं। तो आप लोग को क्या लगता है ये बच्चा किसका बच्चा है? वाकई में ये आंटी का बच्चा है या ये यी का बच्चा है? तभी CEO बोलता है कि ये कितना क्यूट है, है ना, और अ, मुझे ऐसा लगता है कि ये बहुत ही ज़्यादा स्लीपी भी है, इसकी आंखें भी बंद है करके। और दोनों जो है सी और यी बच्चे को देख रहे होते हैं, लेकिन यी कुछ ज़्यादा ही उस बच्चे में खोया होता है। तभी CEO पूछता है यी, तो CEO, अ, CEO के ऐसे पूछने के बाद हमारा यी थोड़ा होश में आता है और बोलता है हाँ हाँ ये बच्चा काफ़ी क्यूट है, और अपने मन में सोचता है कि मैं इस बच्चे को पहले कहाँ मिला हूँ, ये बच्चा बहुत ही फैमिलियर सा दिख रहा है। और तभी ये, अ, आंटी बोलती है कि ये ना, अ, क्यूट दिखता है सिर्फ तो जब सोता है, अदरवाइज़ ये तो सारा दिन नॉन स्टॉप रोता रहता, रोता रहता है और ये बहुत ही नॉटी बॉय है। तो ये छोटा बच्चा जो है वो इधर उधर आके फाड़ के देखने लगता है। तो ये बोलता है लेकिन ये बच्चा काफ़ी, अ, लाइवली है, मतलब, अ, अच्छे मिजाज का है और ये पक्का हेल्दी बेबी होगा। और हमारा यी और ये जो बच्चा है वो एक दूसरे को देख रहे होते हैं। और तभी ये, यी को, अ, ये आंटी बताती है कि ये पहली बार है जब, अ, ये बच्चा जो है, अ, मेरे और मेरे पति के अलावा किसी और से भी मिल रहा है, तो हो सकता है थोड़ा शाय और नर्वस हो, तो आप लोग जो है ना थोड़ा माइंड मत करना। आ, और ये जो रोता है ना ये शायद अपने इस तरीके से फीलिंग्स को एक्सप्रेस करता है। तो सी बोलता है इट्स ओके करके। और बच्चा अपनी बड़ी बड़ी आंखें करके फाड़ के यी को देख रहा होता है और यी भी, यी भी बच्चे को देख रहा होता है। दोनों का एक दूसरे पर फोकस हो रहा, फोकस होता है।
और ये अपने मन में सोचता है कि जितना पास से मैं देखता हूँ मुझे ऐसा लगता है कि मैंने इसे पहले भी कहीं देखा है। इसकी आईब्रोज़, आईज़, नोज़ और जो माउथ है वो भी, और ऐसा लगता है कि मैंने इसे कहीं देखा है। तो ये बहुत देर तक ये सोच रहा होता है और Rourou इधर उधर देख रहा होता है और वो भी क्यूरियस हो रहा होता है। तभी आंटी बताती कि हमने इसे अभी तक जो है फॉर्मल नाम नहीं दिया है और इसको एक निक निक नेम है और इसे हम बिग हेड बुलाते हैं। बिग हेड नाम सुनते से ही Rourou एकदम से बहुत चक्कर रह जाता है और यी का भी मुंह खुला हो जाता है क्योंकि Rourou अपने सपने में किसी को बिग हेड बुलाता है और यी को भी एक बिग हेड दिखाई दिया था जिससे Rourou ने उसको इंट्रोड्यूस कराया था। अब क्या होता है, सब लोग इन दोनों को अजीब तरीके से देखने लगते हैं और तभी ये आंटी बोलती है कि हाँ ये सच है और Rourou तुम कैसे ये बात जानते हो करके। तो ये बोलता है कि ये तो वाकई में बिग हेड है करके। तो Rourou बोलता है हाँ बस मैं बस जानता हूँ। अब Rourou का तो समझ में आता है कि Rourou जानता है क्योंकि Rourou के पास Supernatural पावर्स हैं। ये अपने मन में सोचता है कि आखिर मैं कैसे जानता हूँ करके। तो Rourou को जो है CEO अपनी गोद में लेता है और तभी Rourou जो है बच्चे को पास से देखता है और अपने मन में बोलता है कि तुम अभी क्यों इतने अलग से दिख रहे हो, तुम बड़े वियर्ड से दिख रहे हो। अब CEO आंटी और उनके हस्बैंड के ऊपर ना माथे पे क्वेश्चन मार्क जैसे साइन बन जाते हैं कि आखिरकार Rourou क्या बात कर रहा है। और तभी Rourou बोलता है कि तुम तो बहुत ही वाइट कलर के थे, स्मॉल थे, ऊपर से छोटे से भी थे, अब ऐसे क्यों हो गए हो। और तो ये बोलता है कि लेकिन Rourou ये तो हमेशा से ऐसे ही दिखता था, मुझे लगता है तुमने इसे गलत उसमें देखा होगा करके। यदि दोस्तों आपको याद हो तो एक डकी जिससे Rourou ने लास्ट एपिसोड में बात की थी, वो डकी का नाम भी बिग हेड था। तो बेसिकली Rourou के लिए तो डकी है बिग हेड और यी के लिए वो ह्यूमन चाइल्ड ही है, तो इसलिए दोनों के डिस्क्रिप्शन में थोड़ा अंतर आ रहा है करके। तो ये बताता है जब तुम उसको मेरे से मिलने के लिए आखिरी बार लेके आए थे तो वो ऐसे ही तो दिख रहा था, क्या वो ऐसा नहीं दिख रहा था? और फिर ये भी थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है और बोलता है मैं ये सारी बातें क्या बोल रहा हूँ। और तभी ये तीनों बोलते हैं कि तुम लोग किस बारे में बात कर रहे हो। तो Rourou बोलता है हाँ वो I guess ये जो है आ, मेरा छोटा ब्रदर है करके। और तभी दूसरे सोचते हैं कुछ तो गड़बड़ है और ये सोचते हैं कि बहुत फैमिलियर दिख रहा है ये। और तभी Rourou बोलता है कि तुम्हें, बच्चे को बोलता है कि तुम्हें मुझे बिग ब्रदर के नाम से बुलाना पड़ेगा। तो ये बोलता है लेकिन अभी तो ये बहुत ही छोटा है, ये अभी इतनी जल्दी बात नहीं कर सकता, और ये चूँकि हमारी आंटी का बेटा है तो तुम दोनों कज़न्स हुए।
तो Rourou फट से बोलता है कोई कज़न वज़न नहीं, ये मेरा छोटा भाई है करके। तो और CEO बोलता है नहीं ये तुम्हारा कज़न है। तो Rourou बोलता है नहीं ये लिटिल ब्रदर है करके। तो ये आंटी बोलती है कि Rourou, Rourou अभी बहुत ही यंग है जिन याओ, और ये बहुत नॉर्मल है कि वो बिग हेड को अपना लिटिल ब्रदर बुलाना चाहता है करके, और उसको ये नहीं पता है कि वो क्या बोल रहा है। तो तुमको उसको अभी से करेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, टाइम के साथ जब वो बड़ा होगा तो अपने आप समझ जाएगा कि वो उसका कज़न है। और तभी ये देखता है कि छोटा बच्चा उसके हाथ को आगे बढ़ा रहा है और ये भी अपना हाथ बढ़ाता है। दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़ते हैं और दोनों एक दूसरे को देखते हैं और देखते हैं कि ये कितना खुश है उस बच्चे को अपनी गोदी में लेके। अब क्या होता है, आंटी जो होती है वो देखती है कि बच्चा जो है ये का हाथ नहीं छोड़ रहा है और वो मन में सोचती है कि मुझे विश्वास नहीं होता ये बच्चा हंस रहा है। तो CEO बोलता है कि ये अधिकतर मुस्कुराता नहीं है क्या? तो हस्बैंड बताता है, आंटी का हस्बैंड बताता है कि हाँ ये मुस्कुराता तो है लेकिन अपने ड्रीम्स में, और क्या कहते हैं, और हमेशा ये अपने ड्रीम्स में ही ज़ोर ज़ोर से हंसता भी है। और तभी वो बोलते हैं कि मुझे ऐसा लगता है कि ये यी को पसंद करता है। अब ये जो आंटी होती है ना, इनको बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा होता है ये सब, क्योंकि आंटी को कहीं ना कहीं पता चल ही गया है कि बिग, बिग हेड उसका और CEO का तो बच्चा है नहीं, तो ये किसका बच्चा है, और जिस इंसान का बच्चा है इसको थोड़ा थोड़ा अंदाज़ा लग गया है। तो ये बोलता है कि ये कितना क्यूट ही दिख रहा है करके। आ, और वो पूछता है कि Rourou क्या तुमको, तुम बिग हेड को पसंद करते हो क्या? तो Rourou जो है बोलता है हाँ, और ये बोलता है कि हाँ मुझे भी पसंद है। और जो हमारा बिग हेड है वो यी की फिंगर्स को पकड़ता है, उसके छोटे छोटे हाथ उसकी बड़ी बड़ी फिंगर्स को पकड़े होते हैं और ये भी उसके छोटे हाथों को प्रेस कर रहा होता है और जो बच्चा है वो बहुत ही ज़्यादा हंस रहा होता है। हाँ, और तभी CEO बोलता है कि ऐसा लगता है कि ये, ये तुम्हें वाकई में बहुत पसंद करता है। तो Rourou बोलता है लेकिन मैं भी उसके हाथ को पकड़ना चाहता हूँ। और तभी Rourou बोलता है कि लेट मी टच हिम, उसको मुझे छूने दो करके। अब आंटी फिर से ये देखती है और उनको बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है और बोलती है कि अभी बच्चे के खाने का टाइम हो गया हो गया है, बच्चा अब जो है हंग्री होगा। तो ये बोलता है हाँ ठीक है। तो ये आंटी बोलती है ठीक है मैं इसे रूम में ले जा रही हूँ, वहाँ जाकर इसको मैं खाना वाना खिलाऊंगी, आप लोग अपने आ, कुछ खाना पीने का मन हो तो खुद ही ले लो करके। तो जो बिग हेड है वो ये की उंगली नहीं छोड़ना चाहता है। और तो ये बोलता है तुम काफ़ी स्ट्रांग हो। और तभी ये जो आंटी है वो बोलती है कि बिग हेड उसकी उंगली छोड़ो और ये अब तुम्हारे खाना खाने का टाइम हो गया है करके। और तभी आंटी के हस्बैंड बोलते हैं कि लगता है फिर से रोने वाला है। और तभी आंटी बोलती है कि हाँ रोएगा ही ना, इसको भूख लगी है तो ये रोएगा ही करके।
ये किसी तरह बच्चे को चुप कराने की कोशिश करता है, बोलता है तुम एक गुड बॉय हो और तुमको शायद तुम्हारे दूध का बॉटल चाहिए होगा, तुम जल्दी से खाना खाओ और बड़े होके स्ट्रांग बनो और इस तरह मत रो और तुम बी ए गुड बॉय करके बोलता है। बच्चा अभी भी ये को देख रहा होता है और ये बोलता है कि ठीक है तुम खाना खा के आओ, मैं यहीं तुम्हारा वेट करूँगा, तो ये कैसा रहेगा, तुम जाओ। और ऐसे करके बोलता है चलो चलो तुम मेरी उंगली छोड़ो। तो बच्चा जो है ये की उंगली छोड़ देता है और तभी आंटी का हस्बैंड सोचता है कि ये बहुत ही अमेजिंग चीज़ है कि ये उसने ये की बात मानी और उसका हाथ छोड़ दिया। और तभी या आंटी का हस्बैंड बोलता है कि मुझे नहीं पता था कि तुम बच्चे संभालने में इतने एक्सपर्ट हो। और तो ये बोलता है कि मुझे तो लगता है कि बच्चे का स्ट्रेंथ ही ख़त्म हो गया होगा, इसीलिए उसने हाथ छोड़ दिया। और तभी CEO पूछता है कि Rourou भी ऐसे ही रोता था क्या जब वो छोटा था? तो ये बोलता है यदि मैं सच बताऊँ तो। तभी Rourou ऐसे देखने लगता है और बोलता है और ये बताता है कि Rourou जो है बिल्कुल बिग हेड की तरह ही दिखता था। तो Rourou बोलता है मैं ऐसा नहीं दिखता था, मैं और ऐसा कभी रोता भी नहीं था। और मैं जो हूँ, ये बोलता है कि मैं आप लोगों को सच बता रहा हूँ। तो Rourou बोलता है नहीं तुम झूठ बोल रहे हो। तो सी बोलता है ठीक है ठीक है, तुम दोनों गुड बॉयज़ हो, Rourou और ये जो है गुड बॉय है। और, और तभी हमारी आंटी के हस्बैंड बोलते हैं कि सही बात है, सब लोग तुम्हें पसंद करते हैं। अब बच्चे को बॉटल से दूध पिलाया जाता है और ये आंटी जो अपने डीप थिंकिंग में होती है और बोलती है कि क्या गलत है इस बच्चे के साथ में, और ये कभी भी किसी भी स्ट्रेंजर के इतने क्लोज़ नहीं जाता, फिर ये उन लोगों के इतने क्लोज़ कैसे जा रहा है।
अब क्या होता है, इनकी जो छोटी आंटी होती है वो बोलती है कि सॉरी मैंने तुम लोगों को काफ़ी वेट कराया करके। और तभी Rourou पूछता है कि बिग हेड कहाँ है करके। तो इनकी छोटी आंटी बताती है कि वो अभी भी सोया है, उसने दूध वूध पिया है और बच्चों को बहुत ज़्यादा स्लीप की ज़रूरत होती है करके। तो Rourou का थोड़ा मुंह बन जाता है, Rourou बोलता है कि मुझे तो अभी भी बिग हेड के साथ खेलना था करके। तभी ये समझाता है कि यदि हम सोएंगे नहीं, बच्चे यदि सोएंगे नहीं तो जल्दी से बड़े नहीं होंगे, और जब फिर वो बड़ा होगा तब वो तुम्हारे साथ खेल भी सकेगा और चल भी सकेगा। तो Rourou पूछता है इन सब में कितना वक्त लगेगा। तो ये सोचता है कि अब मैं क्या जवाब दूं, और सोचता है कि मैं क्या बताऊं कि कितना वक्त लगेगा। तो CEO जो है वो हमारे Rourou को एक्सप्लेनेशन देता है कि जब तुम एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन अपने प्री स्कूल में और मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीज़न अपने ग्रेड स्कूल में सीख लोगे तब वो तुम्हारे साथ खेलने वाला बन जाएगा करके। मतलब माइनस प्लस गुणा करना सब सीखेगा, उसके बाद ही बिग हेड उसके साथ खेलने वाला बनेगा। तो CEO बोलता है इसलिए तुम्हें जो है स्टडी को बहुत हार्ड तरीके से करना चाहिए। और यही अपने मन में सोचता है कि ये कितना डिफ़िकल्ट है करके, और वो बोलता है कि ये शायद जस्ट तुम्हें टीज कर रहा है करके।
तभी इनकी छोटी आंटी बोलती है कि डिनर तैयार है, चलो हम डिनर करने चलते हैं। और वो वहाँ पर सब लोग डिनर करने बैठते हैं और छोटी आंटी पूछती है कि तो बताओ तुम लोग कैसे मिले एक दूसरे से और कहाँ मिले करके। तो हमारा CEO यी की तरफ देखता है और ये भी CEO की तरफ देखता है और CEO बोलता है कि देखा ऐसा होने वाला था और ये अपने मन में बोलता है कि मुझे पता था ये इस तरह का क्वेश्चन ज़रूर पूछेगी। तो CEO हंसता है और बोलता है कि ये बहुत लंबे समय पहले की बात है, मैंने ये को एक वेब सीरीज़ में देखा था और हम लोग फिर एक दिन बाय चांस मिल गए और फिर उसी के बाद से मैं इसको जो हूँ इसको मतलब पटाने की कोशिश करता रहा रहा करके। तो ये बोलता हाँ ये ऐसे ही हुआ था और ये इतना अच्छा था कि मुझे इसके एफर्ट्स दिखे और मेरा दिल जो था वो मूव हो गया और हम लोग इस तरह प्यार में पड़ गए। तो जो Rourou है वो बीच में से बोलता है हाँ फेल इन लव या लव करके कि हम लोग हाँ प्यार में पड़ गए करके। तो छोटी आंटी के हस्बैंड पूछते हैं कि तो आप लोग बहुत लंबे समय से साथ थे करके। तो ये बताता है नहीं ऐसा नहीं है, हम लोगों ने बीच में ब्रेकअप भी कर लिया था। तो CEO बोलता है लेकिन फिर हम एक दूसरे के साथ वापस मैनेज हो गए और बैक आ गए करके। आ, और दोनों बड़े खुश होते हैं, एक दूसरे को देखते हैं। और तभी छोटी आंटी के हस्बैंड बोलते हैं कि आजकल के जो यंग पीपल हैं वो कितने स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं। और बताते हैं कि जब मैं और मेरी वाइफ मिले थे तो हम लोग को तो फोर्स करके ब्लाइंड डेट पे भेजा गया था और तुम लोग तो एकदम फ्री हो, तुम लोगों को फ्री अपना लाइफ पार्टनर चुनने का मौका मिला, मतलब रोमांटिक सिचुएशन बनी तुम लोगों के लिए। तो ये छोटी आंटी मुस्कुराती है और बोलती है कि हाँ मेरे जो पिताजी थे उन्होंने मेरे लिए लाइफ में सब कुछ सेट करके रखा था, इवन मेरा मैरिज भी। और आ, मुझे पहले तुम्हारे अंकल के साथ ऐसे रहने की आदत नहीं थी, फिर मैंने सोचा कि मैं उनसे मैरिज करती हूँ फिर उसके बाद उनको डेट करूँगी। ये हमारा जो रिलेशनशिप था वो बिल्कुल भी रोमांटिक नहीं था। तो ये बोलता है लेकिन आप तो दोनों बहुत खुश दिखते हो करके। तो CEO बोलता है हाँ ये दोनों खुश हैं। आ, तो आंटी बोलती है लेकिन मुझे अभी भी श्योर नहीं है कि जो मेरे हस्बैंड है वो मेरे लिए ही है। मतलब मतलब इनका यहाँ पर ये बताना है कि होता है ना जब आप लव मैरिज करते हो तो आपको पता है कि ये इंसान आपके लिए राइट है, वैसे ही अभी भी आ, ये इनकी आंटी को ऐसा लगता है कि शायद ये राइट ना भी हो आगे चल के। और, और तभी इसका हस्बैंड बोलता है कि मैं तुम्हारे साथ अच्छा रहने की कोशिश करूँगा करके।
और तभी आंटी क्या है बोलती है ठीक है आप लोग अपना ख्याल रखना और हमें टाइम टू टाइम विज़िट करते रहना। और तभी CEO जो है वो और Rourou जो है वो बाय बाय बोलते हैं और Rourou बोलता है कि बिग हेड को बोलना कि वो जल्दी बड़ा हो जाए, मुझे उसके साथ खेलना है करके। तो अंकल बोलते हैं कि ठीक है, लेकिन इसके लिए तुम्हें ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी पढ़ाई करने के लिए। तो Rourou बेचारा थोड़ा सा डरा हुआ भी होता है क्योंकि पढ़ाई करने के मामले में तो हमारा Rourou कैसा है आप सबको पता ही है, फिर भी वो ओके बोल देता है। और फिर क्या होता है, ये लोग चले जाते हैं और हमारी छोटी आंटी के मिजाज वापस से तेवर बदल जाते हैं। वो बोलती है कि इस बच्चे के साथ क्या प्रॉब्लम है, ये जो है हमेशा रोता रहता है जब भी हमारे साथ होता है, लेकिन ये हमेशा इस, स्माइल करता रहता है जब ये दूसरे स्ट्रेंजर लोगों को देखता है। तो उसका हस्बैंड समझाता है कि वो एक सिर्फ एक छोटा सा बच्चा है और हो सकता है वो दूसरे लोगों से मिलने के लिए क्यूरियस हो, उसमें जिज्ञासा हो। और तभी आंटी बोलती है ये कितना ही अनग्रेटफुल बच्चा है। तो उसके हस्बैंड बोलते हैं कि यू यान तुम इन चीज़ों को सीरियसली मत लो, आ, वो किसी को हर्ट नहीं कर रहा है और ना ही वो तुम्हारे फीलिंग्स को हर्ट कर रहा है। और जो बेबीज़ होते हैं वो बहुत ही सेंसिटिव होते हैं और यदि तुम उसे अपने बच्चे की तरह ट्रीट नहीं करोगी तो वो तुम्हारे बिल्कुल क्लोज़ नहीं आएगा करके। तभी ये आंटी बोलती है, मतलब इसकी वाइफ बोलती है आ, कि मुझे तो ये भी नहीं पता कि जिन याओ को यी में क्या दिखा। तो आ, इनके हस्बैंड बोलते हैं कि तुम हमेशा बच्चों का ख्याल रखने में बिज़ी रहती हो, तो तुम्हें पता, तो मुझे मैं श्योर हूँ कि तुम कभी ऑनलाइन नहीं गई हो। तो आंटी जो है पीछे मुड़ के देखती हैं और अपने हस्बैंड से की तरफ देख के सोचती हैं। तभी उसका हस्बैंड बताता है कि तुम्हें शायद नहीं पता, लेकिन आ, उसकी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रिलीज़ हुई थी जिसमें पता चला कि वो जो है ही फैमिली से रिलेटेड है आ, और ये जो है लिंगवाई का कज़न है और ग्रैंडसन है जिन हाओ ही का करके। तो अ, इसकी वाइफ को शौक लगता है, वो बोलती है रियली वो ही फैमिली का आ, कुछ मेंबर है करके, तो तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया। और तो इसका हस्बैंड बोलता है कि मुझे क्या पता कि तुम्हें नहीं पता है करके। तो तभी जो इसकी वाइफ है बोलती है तभी जिन याओ ने वो क्वीन लड़की के साथ मैरिज करने के लिए मना कर दिया और ये यी को डेट करने के लिए हाँ कहा, क्योंकि यी का बैकग्राउंड भी बहुत स्ट्रांग है, यदि वो इसके साथ इसकी शादी होगी या इसके साथ उसका रिलेशनशिप रहेगा तो इसको बिज़नेस में काफ़ी फ़ायदा होगा करके। और तभी वो ये भी सोचती है कि आ, मुझे ऐसा लगा था कि वो अपने आ, मतलब बिज़नेस में जो उसकी पकड़ है आ, वो एक आदमी को डेट करेगा तो वो उसका जो हक है उसको बिज़नेस में नहीं मिलेगा, वो ये छोड़ देगा। बट ये मैं मुझे नहीं लगा था कि ये सिचुएशन इस तरीके से बदल जाएगी और ये सिचुएशन कुछ ठीक सी लग नहीं रही है करके। आ, अब तभी क्या होता है, यी को एकदम से याद आ जाता है।
कि उसने बिग हेड को कहाँ देखा था। और वो बोलता है कि मुझे Rourou ने बिग हेड के बारे में पहले भी बताया था। पर CEO बहुत ही क्लूलेस होता है, उसे कुछ पता नहीं होता कि ये लोग क्या बात कर रहे हैं करके। ये लोग अपने घर जा रहे होते हैं और गाड़ी में बैठे होते हैं। तो यही बताता है कि पिछली रात को जब हम डिनर कर रहे थे तो Rourou ने मुझे बताया था कि वो बिग हेड को पढ़ा रहा था कि कैसे गिनती काउंट करनी है। और बिग हेड बहुत चौड़े में कहता है हाँ बिल्कुल सही है, मैं सिखा रहा था, लेकिन वो बहुत स्लो था और मुझे बहुत टाइम लगा उसको गिनती सिखाने में। और तभी ये उसको पूछता है Rourou को कि भाई तुमने उसको लेकिन कहाँ सिखाया, क्योंकि इन लोगों ने उसको आज पहली बार देखा है लेकिन इनके दिमाग में वो सपने के द्वारा इनको ऐसा याद है। तो CEO भी पूछता है कि गुड क्वेश्चन, और क्या आज पहली बार नहीं था जब तुम दोनों उससे मिले थे? तो Rourou हंसता है और बोलता है नहीं, मैं अपने ड्रीम्स में, अपने सपनों में बिग हेड से मिल चुका हूँ। अब ये और CEO के माथे पे क्वेश्चन मार्क बन जाते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है भाई। और लेकिन फिर भी Rourou बोलता है कि नहीं, मैं तो बिग हेड से अपने ड्रीम्स में मिल चुका हूँ। वो बहुत ही छोटा था, टाइनी था और लवली था और उसके पास कोई नाम नहीं था, इसलिए मैंने उसे नाम दिया। और वो याद करता है कि कैसे उसने कहा था कि तुम बहुत छोटे हो तो मैं तुम्हें बिग हेड करके बुलाऊंगा, मैं तुम्हें एक नाम दे रहा हूँ और वो जो है मेरा फॉलोअर बन सकता है करके। और CEO फिर भी कंफ्यूज रहता है और फिर भी बोलता है कि क्या तुम वाकई में उसको ड्रीम्स में मिले थे? तो ये बोलता है कि ऐसा हो सकता है क्या? तो Rourou को दिखाते हैं कि कैसे Rourou खड़ा होता है और उसके पीछे बिग हेड होता है और Rourou और बिग हेड को दिखाते हैं। और तभी ये बोलता है Rourou, लेकिन तुम उसको मुझसे मिलाने मेरे ड्रीम में भी लाए थे, ऐसा नहीं था क्या करके। तो Rourou बोलता है हाँ, और हम लोगों ने फ्राइड चिकन भी साथ में खाया था और वो बहुत टेस्टी था और फ्राइड चिकन बहुत अच्छा था। तो CEO फिर से क्लूलेस होता है और बहुत कंफ्यूज होता है कि अब फ्राइड चिकन कहाँ से आ गया। और तभी यही पूछता है कि तुमने ऐसा कैसे किया और ये कैसे पॉसिबल है कि जब भी तुम ड्रीम देखना चाहो तुम ड्रीम्स देख सकते हो और ये कैसे पॉसिबल है। तो ये को बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा होता है कि कोई कैसे ड्रीम्स अपनी इच्छा से देख सकता है और कोई कैसे किसी और से अपने ड्रीम्स में मिल सकता है। तो Rourou जो है हंसता है और कुछ आ, मतलब समझाने की कोशिश करता है, लेकिन ना तो CEO को समझ में आता है और ना ही ई को। और CEO पूछता है कि आखिरकार ये बोल क्या रहा है। तभी दूसरी तरफ दिखाते हैं कि जो हमारी छोटी आंट के हस्बैंड है वो बेबी को गोद में लेके खड़े हैं और बोलते हैं कि चलो हम इसको ना बच्चे को नाम देते हैं। पर आंटी बोलती है कि हम बच्चे को नाम देते हैं। तो हस्बैंड बोलते हैं कि लेकिन ग्रैंडफादर ने हमें कहा था कि हम नाम नहीं दे सकते इसको, और और, और ये भी कहा था कि जब तक सही आदमी नहीं मिल जाता तब तक हम इस बच्चे को नाम नहीं दे सकते। तो इसकी वाइफ बोलती है कि तुम बहुत ही ज़्यादा अंधविश्वासी होते हैं और मैं ये सब नहीं सुनूंगी कह के। और मैंने तो सिर्फ उनको अपने बच्चे का नाम रखने के लिए कहा था और मुझे लगा कि इस तरह से उनका रिस्पेक्ट भी होगा, लेकिन उन्होंने बच्चे का नाम रखने से मना कर दिया, तो मैं उन्हें क्यों सुनूंगी करके, और हम अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं। और तभी हस्बैंड बोलता है कि लेकिन ऐसा ना करने से कोई प्रॉब्लम भी नहीं है, हमें अपना जो है गेम सेफली खेलना खेलना चाहिए। तो वाइफ पूछती है कि तो फिर हमें क्या करना चाहिए, और वो हमारे बच्चे को रिकग्नाइज़ भी नहीं कर रहा है और यदि वो नहीं करेगा तो वो फैमिली में रजिस्ट्री भी नहीं करेगा, तो कैसे हमारा बच्चा फैमिली के प्रॉपर्टी को मतलब उसको उसके हिस्से में जायदाद आएगी करके। और तभी वो बोलती है लेकिन फिर भी हमें कोई फॉर्मल नेम तो देना पड़ेगा। और कि तुम क्या ये सोचते हो कि हम किसी फॉलोअर को ढूंढें और जो कोई इसको नाम देगा राइट पर्सन को करके। तभी दिखाते हैं कि दूसरी तरफ उनका छोटा बेबी बिग हेड सो रहा होता है और ये आंटी जो है सोच रही होती है कि आ, मैं क्या करूं और कहाँ से स्टार्ट करूं, मैं बहुत ज़्यादा समय तक इंतज़ार नहीं करती है कर सकती हूँ करके, और मुझे बहुत जल्दी ही ये सब कुछ सेटल डाउन करना पड़ेगा। तो इसका हस्बैंड बेचारा बच्चे को गोद में लिए होता है और बच्चे को देख रहा होता है और सोचता है कि ठीक है हम इसे एक नाम देते हैं करके। अब क्या होता है, इनकी छोटी आंटी जो है बहुत खुश हो जाती है जान के कि उसके हस्बैंड जो है नाम रखने के लिए तैयार हो गए हैं, और वो सोचती है कि ठीक है हम इसे क्या बुलाएं, पर उसके हस्बैंड बोलते हैं कि लेकिन हम इस बेबी का नाम अपने आप नहीं रख सकते हैं, तो हमें जिनयाओ को करने देना चाहिए। आफ्टर ऑल जिनयाओ ही तो इस बेबी का बायोलॉजिकल फादर है, तो उसी का हक बनता है बच्चे पे नाम रखने का। तो जो उसकी वाइफ है बोलती है जिनयाओ, और हमारे पास इतना इजी नहीं था इस बच्चे का हो पाना, और मैं इसके लिए बेस्ट चाहता हूँ करके। और तभी वो बोलते हैं कि जब ग्रैंडफादर इसको नाम नहीं देना चाहते थे तो हमें उनकी बात सुनना चाहिए करके। और तभी हस्बैंड बोलता है कि बिग हेड के जो बायोलॉजिकल फादर है उसको डिसाइड करना चाहिए और हमें नहीं डिसाइड करना चाहिए। तुम क्या सोचती हो यूयान? तो अभी हम सिर्फ इतना ही कर सकते हैं कि हम इसकी केयर कर सकते हैं और इसे हम अपने बेबी की तरह ही आगे भी पालेंगे। देखो यहाँ पर ये जो है ये लोग सोच रहे हैं कि ये जो इनका बच्चा है वो CEO के अंश से हुआ है, मतलब जिनयाओ के अंश से हुआ है। इनको अभी भी ये बात नहीं पता है कि ये जिनयाओ का बच्चा नहीं है, पर ठीक है जैसा भी इमेजिन कर रहे हैं। तो जो इनकी वाइफ है वो बोलती है ठीक है ठीक है। आ, यदि हम नाम रखेंगे तो हमारे पर बैड लक आएगा और यदि उसके बाद भी बैड लक आता है तो हमें कोई ब्लेम नहीं कर सकता क्योंकि इन इसका नाम तो जिनयाओ ने रखा है करके, तो जिनयाओ ही इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा करके। अब क्या होता है, CEO को फ़ोन आता है, इसकी मतलब छोटी आंटी फ़ोन करती है और बोलती है कि बेबी का नाम रखना है। CEO फिर बड़ा कंफ्यूज हो जाता है कि अब ये क्या माजरा चल रहा है। और आंटी बोलती है कि हम लोग एक्चुअली कुछ भी ठीक से डिसाइड नहीं कर पाते हैं और हम एक नाम डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं और ये हमें बहुत बॉदर कर रहा है। और हम तभी CEO बोलता है अच्छा ठीक है, पर मुझे तो कुछ भी ठीक से नाम का कुछ आइडिया नहीं है। तो आंटी बोलती है वहाँ से कि हमें तुम्हारे हेल्प की बहुत ज़रूरत है करके, और तुम जो हो बहुत ही क्रिएटिव हो और मुझे ऐसा लगता है कि तुम सही तरीके से बिग हेड को नाम दे सकते हो। तो जिनियाओ फिर भी किसी तरह रेडी हो जाता है और आंटी खुशी खुशी बोलती है ठीक है, तुमको थैंक यू बोलती है और जिनियाओ बोलता है ठीक है वेलकम। और CEO बेचारा जिनियाओ जो है उसके सिर पे क्वेश्चन मार्क लटक रहे होते हैं कि मैं क्या नाम रखूँगा बच्चे का। तो वो मैसेज करता है और वहाँ पर दिखाते हैं कि यी को एक नया मैसेज आया है और CEO पूछता है कि तुमने Rourou का नाम कैसे रखा। तो जो यी है वो पूछता है कि क्या हुआ, क्या प्रॉब्लम है करके। तो CEO बताता है कि मेरी आंट ने आज मुझे कॉल किया था और बोला कि वो बिग हेड का नाम रखना चाहती है। तो यही बोलता है लेकिन उन्होंने तुम्हें क्यों किया। तो CEO बोलता है कि मुझे नहीं पता, वो बहुत ही ज़्यादा बोल रही थी कि उसे बहुत बॉदर होता है और वो नाम नहीं सोच पा रही, तो उन्होंने मेरा हेल्प मांगा और उन्होंने कहा कि मुझे तुम्हारा एडवाइस चाहिए। और तभी ये बोलता है हाँ मैं समझ रहा हूँ कि कैसा फील होता है, लेकिन मैं तुम्हें इस मामले में एडवाइस नहीं दे सकता क्योंकि मैं खुद ही जब Rourou का नाम रख रहा था तो बहुत परेशान था। तो CEO ने पूछा तो उस टाइम पे तुमने क्या किया। तो यी ने बताया कि मैंने ना एक डिक्शनरी उठाई, उसके ऐसे रैंडम पेजेस को पलटता रहा, फिर वहाँ पर मेरा एक फेवरेट कैरेक्टर का नाम दिखाई दिया और वही नाम मैंने Rourou का रख दिया। तो CEO बोलता है अच्छा मैं समझ गया कि तुम मुझे वाकई में हेल्प नहीं कर सकते हो। और तभी ये बोलता है तुम थोड़ा सा ईजी हो करके और तुम्हारे पास दूसरे ऑप्शंस भी है, ज़्यादा स्ट्रेस आउट मत हो। तो CEO बोलता है ठीक है। अब क्या होता है, रात होती है, घर आता है और वहाँ पर दिखाते हैं कि Rourou खेल रहा होता है और वो अपनी तलवार से बोल रहा होता है कि मॉन्स्टर सरेंडर करो, मैं तुम्हें काट दूंगा। और यहाँ पर CEO बेचारा उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा होता है, लेकिन ये ने कहा होता है कि वह उसने डिक्शनरी में से रैंडमली नाम चुना था। तो CEO सोचता है ठीक है वो भी ऐसे ही करेगा। और दूसरी तरफ दिखाते हैं कि जो Rourou है वो बोल रहा है कि मैं जो हूँ सुपर डकी हूँ और मैं सुपर डकी के लिए जस्टिस फाइंड करूँगा करके, मतलब Rourou अपना गेम खेल रहा है। और CEO यहाँ एक तरफ सोच रहा है कि क्या ये मुझे वाकई में करना पड़ेगा। CEO एक आह भरता है और फिर किताब को, डिक्शनरी को खोलता है, उसमें लिखा होता है मिस फॉर्चून, जिसे देख के वो किताब को वापस बंद कर देता है क्योंकि ये तो किसी का नाम हो ही नहीं सकता।
और तभी आ, क्या कहते हैं CEO अपने मन में सोचता है कि शायद ये ऐसे ही अचानक हो गया होगा, मैं फिर से करता हूँ करके। और फिर से वो गहरी सांस लेता है और सोचता है कि इस बार परफेक्ट नाम निकलेगा। और दूसरी तरफ दिखाते हैं कि जो हमारा Rourou है वो बोलता है अपने दुश्मन को कि क्या तुम अभी भी मुझसे फ़ाइट करना चाहते हो, तुम चाहते हो कि मैं तुम्हें सच्ची में लेसन टीच करूँ। और जैसे ही दूसरी तरफ दिखाते हैं कि अभी भी CEO जो है डिक्शनरी को खोल बंद रहा है। इस बार डिक्शनरी खोलता है तो उसमें लिखा होता है पेन, लेकिन पेन भी किसी का नाम नहीं हो सकता, तो वापस डिक्शनरी को बंद कर देता है और अपने मन में सोचते हैं कि हे भगवान ये क्या हो रहा है, इस ये कैसे टाइप के नाम है, ये तो किसी के बच्चे के नाम नहीं रखे जा सकते। और सोचते हैं ठीक है मुझे एक बार फिर से ट्राई करना चाहिए। और तभी दिखाते हैं कि Rourou फिर से वहाँ पर बोलता है कि देखो मेरा ये पावरफुल वेपन देखो, और बोलता है कि इससे मैं तुम्हें काट दूंगा फाड़ दूंगा करके। अब ना CEO फिर से किताब खोलता है डिक्शनरी, और उस इस बार तो डिक्शनरी में डेथ लिखा होता है। ये देख के तो CEO की आंखें फटी की फटी रह जाती है। मतलब वो गया था बच्चे का नाम ढूंढने के लिए, लेकिन एक भी नाम ढंग का नहीं दिखाई दिया, उसकी जगह ये सब दिखाई दे रहा था। और वो सोचता है कि मेरे हाथों में क्या कोई प्रॉब्लम है, मैं ठीक से नहीं चुन पा रहा हूँ नाम। तभी इस तरह का हाल देख के Rourou आता है और बोलता है कि फैंग फैंग क्या प्रॉब्लम है, चलो हम लोग साथ में खेलते हैं। तो फैंग फैंग बोलता है, हमारे CEO बोलते हैं कि सॉरी Rourou, मुझे ना बिग हेड के लिए नाम सोचना है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, तो मैं खेलने नहीं आ सकता। तो Rourou बोलता है कि नाम क्यों सोचना, उसके पास तो पहले से ही नाम है, मैंने पहले से ही उसे नाम दे रखा है। तो CEO बोलता है कि तुमने जो बिग हेड को नाम दिया है वो तो उसका निकनेम है, जैसे तुम्हारा तुम्हारा निकनेम Rourou है और दूसरों का निकनेम जैसे फॉर्मली जिस जो निकनेम नाम होता है वो हमें रखना है, और जैसे तुम्हारा फॉर्मल नेम जो है वो यी यान है करके, वैसे ही हमें बिग हेड के लिए भी एक दूसरा नाम सोचना है जो बाहर के लोगों के सामने ले सके। तो मैं एक क्या करूँ, मैं एक गुड करेक्टर पिक करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो Rourou सोचता है कि क्या तुमने ढूंढ लिया? तो CEO बोलता है नहीं मैंने नहीं ढूंढा, मैंने सारे जितने भी नाम पिक किए वो सब उनका तो बहुत ही बैड निकल रहा है, मैं एक बार और ट्राई करता हूँ करके। तो Rourou बोलता है ठीक है मुझे तुम्हें हेल्प करने दो। और तभी वो बोलता है कि मैं बिग हेड के लिए नाम चूज़ करता हूँ। जब वो डिक्शनरी खोलता है तो उस पर राव लिखा आता है और तो Rourou बहुत खुश होता है, बोलता है अरे ये करेक्टर तो मेरे नाम में भी है, जैसे Rourou है वैसे ही उसमें रू लिखा आता है करके। तो फिर Rourou सोचता है कि लेकिन ये नाम कैसे बिग हेड यूज़ कर सकता है। तो वो देखता है कि ये वाला नाम कैसा रहेगा, तो वहाँ पर रू लिखा होता है और जो कि जिसका अर्थ होता है इनके लैंग्वेज में सॉफ्ट यानी नरम। तो CEO भी सोचता है कि ये कैसा नाम है। तभी CEO बोलते हैं लेकिन Rourou बिग हेड तो बॉय है और ये जो नाम तुम बोल रहे हो ये लड़कों के लिए सूटेबल नहीं है। तो Rourou बोलता है लेकिन मुझे पसंद है, तो हम उसका नाम राव ही राव रख देते हैं। तो CEO बोलता है ठीक है।
तो वो बोलता है एक सेकंड रुको, मैं एक बार और ट्राई करता हूँ, यदि अभी भी बैड रहा तो मैं नहीं करूँगा। अब एक बार और फिर से CEO डिक्शनरी खोलता है और उस पर लिखा होता है इलनेस यानी बीमारी। ये देख के तो CEO और भी दंग रह जाता है और बोलता है ठीक है मैं काम करता हूँ, तुमने जो ये नाम पिक किया है बिग हेड के लिए राव, मैं उन्हें बता देता हूँ और यदि उनको ये नाम अच्छा नहीं लगा तो ये उनका प्रॉब्लम है करके। तो Rourou काफ़ी हैप्पी हो जाता है और बोलता है चलो चलो फैंग फैंग हम जस्टिस के लिए लड़ाई करेंगे। तो क्या कहते हैं फैंग फैंग जो है वो ओके बोलता है। अब ना वो इस आंटी को फ़ोन करता है और बोलता है कि ये ये नाम रखा है। तो आंटी बोलती है इसका क्या मतलब है? तो CEO बोलता है कि इसका मतलब है सॉफ्ट। तो आंटी बोलती है सॉफ्ट आर यू सीरियस? तो CEO बोलता है हाँ। तो फिर आंटी फ़ोन रख देती है और उसका हस्बैंड पूछता है कि क्या हुआ? तो आंटी चिल्ला के बोलती है कि उसने हमारे बेबी का नाम जो है राव रखा है और मैं विश्वास नहीं कर सकती कि ये राव फैंग, इसका मतलब है कि बहुत ही सॉफ्ट है और ये नाम तो लड़कियों के लिए होता है। तो हाँ, तो ये हो सकता है कि CEO ने ये पर्पसली इसका नाम ऐसा रखा होगा कि आ, क्या वो मुझे मॉक कर रहा है क्या। अब क्या होता है कि आंटी तो अभी भी नाराज़ ही हैं, तो जो हस्बैंड होता है वो बोलता है राव फैंग करके, बिग हेड का नाम राव फैंग है और Rourou Rourou है, ठीक है, तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। तभी आंटी बोलती है यदि जिन याओ को ऐसा ही नाम चूज़ करना था और उसने ऐसा नाम बेबी का रखा है तो इसका मतलब क्या हम लोग हार जाएंगे? यदि हम ऐसा करेंगे तो लोग हमारे ऊपर हंसेंगे। मतलब ये नाम जो है लड़कियों के जैसा नाम है क्योंकि इसका अर्थ अभी सॉफ्ट है, तो यदि दुनिया इस नाम को जानेगी तो वो लोग इनके ऊपर हंसेंगे, इनका ये मानना मानना है। और आंटी जो है जिन याओ की आंटी जो है वो बोलती है ये सॉफ्ट प्लस वीक और ये जो हमारा बेबी है वो बहुत स्ट्रॉन्ग एंड टफ है और जिन याओ पक्का हमें ह्यूमिलेट करना चाहता है, मतलब हमारी इंसल्ट करना चाहता है। आ, आ, तो जो हस्बैंड होता है वो बोलता है लेकिन हमारे पास कोई दूसरा ऑप्शन भी नहीं है और हम जिन याओ का ही एडवाइस लेते हैं। और तुम चाहती थी कि लोग बच्चे को जाने पहचाने, तो क्या ये अब क्या प्रॉब्लम है करके, हाँ हमें तो सिर्फ नाम ही चाहिए और यदि बाद में यदि हमारी फैमिली को ये पसंद नहीं आया तो हम इसका नाम जब ये बड़ा होगा तब बदल देंगे। तो जो वाइफ है बहुत सोच में पड़ जाती है। अब क्या होता है, दूसरी तरफ दिखाते हैं ए, कि दादाजी का घर है ये, क्योंकि दादाजी के यहाँ पर ही ये सारी एंशिएंट और पुरानी चीज़ें दिखाई देती है। तो वहाँ पर वो लिखते हैं यान यान फैंग यानी Rourou का नाम लिखते हैं और Rourou के का ये जो बिग हेड है उसका नाम भी लिखते हैं राव फैंग करके। अब जो बच्चा है वो बड़ा ही मुंह बना रहा होता है और जो दादाजी होते हैं वो दोनों नाम को लिखते हैं और उनको एक रोल में बनाते हैं और रख देते हैं और बोलते हैं कि अब ये जो है बच्चा जो है वो हमारे फैमिली का मेंबर हो गया है और ये बहुत ही सिंपल प्रोसेस था और ये हम अपने पूरे फैमिली मेम्बर्स को ये बता देंगे।
अब ये जो आंटी है जिस अंकल को ये सामान दिया जा रहा है उस अंकल को बोलती है थैंक यू अंकल, और हम आपकी इस चीज़ को बहुत ही अप्रिशिएट करते हैं करके। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं हमारा Rourou जो है एज़ यूजुअल अपने सपनों में है और बोलता है कि चलो आज तो हम ट्रेजर हंटिंग करेंगे, बिग हेड, अ, तुमको इस तरफ जाना चाहिए और मैं उस तरफ जाऊंगा और हम देखते हैं कि किसको ज़्यादा ट्रेजर मिलेगा। और Rourou जो है बहुत हैप्पीली आगे आगे बढ़ता है और आगे चलता चला जाता है और तभी वो पीछे देखता है कि बिग हेड नहीं आया। और Rourou वापस आके पूछता है कि तुम अभी तक यहीं क्यों हो। बिग हेड जो होता है बहुत ही साइलेंट ट्रीटमेंट दे रहा होता है। अब याद है ना आपको गाइस कि जो बिग हेड है वो Rourou के ड्रीम में एक छोटा सा डक ही होता है, लेकिन दूसरों के ड्रीम में वो ह्यूमन फॉर्म में भी होता है। तो जो Rourou है वो थोड़ा झुकता है और देखता है और पूछता है कि बिग हेड क्या प्रॉब्लम है, क्या तुम मेरे साथ खेलना नहीं चाहते हो। तो बिग हेड कुछ बोलता नहीं है, उसकी जगह सिर्फ क्वैक करके आवाज़ निकालता है। और तभी Rourou बोलता है क्या तुम अपने नाम के बारे में बात कर रहे हो क्या। तो बिग हेड जो है वो, अ, थोड़ा इधर उधर फुदकता है और बोलता है, मतलब अपनी भाषा में बोलता है क्वैक करके। तो Rourou बोलता है कि ठीक है, अ, तुम अपने नाम के ही बारे में बात कर रहे हो। तो बिग हेड अपना सिर हिलाता है और Rourou हंसता है और Rourou बोलता है कि मुझे लगता है कि तुम्हें तुम्हारा नाम बहुत पसंद आया। और जबकि बिग हेड को ये नाम बिल्कुल पसंद नहीं आता है, लेकिन फिर भी Rourou अपना सीना चौड़ा करके बोलता है कि मुझे पता है कि ये एक बहुत ही ग्रेट नाम है और मुझे भी ये नाम पसंद है, तो अब चलो अब चल के खेलते हैं। और तभी जो बेचारा, अ, बिग हेड है वो बेचारा ऐसा उसको लगता है कि इसको बुली कर रहे हैं, तो वो बोलता है कि मैं तुमसे बात नहीं करना चाहता हूँ और सैड हो जाता है। और तभी Rourou पूछता है अब क्या प्रॉब्लम है करके, और वो Rourou बोलता है अरे मैं समझ गया कि तुम यी को मिस कर रहे हो और मैं कितना स्मार्ट हूँ कि मैंने सही बात गेस कर ली है और तुम बहुत ही ज़्यादा क्लिंगी बॉय हो करके। और वो बोलते हैं, यहाँ पर दिखाते हैं कि जो, अ, हमारा दूसरा छोटा डकी है वो बोल रहा है कि बेस्ट एक्टर अवार्ड जो है वो यी को जाता है और यी जो है सबको थैंक यू थैंक यू बोल रहा होता है। और ये यी का सपना होता है, यी भी सपने में डक्स ही देख रहा होता है, पता नहीं क्यों। अब यी जो है वो, उम, अपने सपने में सुनता है कि उसे किसी ने यी पुकारा और वो देखता है कि फिर से कोई उसे यी बुला रहा है और कोई उसको आके ज-, उसके ऊपर लद गया है। तो, उम, अ, Rourou बोलता है कि, अ, तुम बहुत लंबे समय से दूर हो, मैं तुम्हें बहुत मिस करता हूँ। तो यी जो है बहुत खुश हो जाता है और बोलता है Rourou और बिग हेड, और बिग हेड भी आता है और बिग हेड तो वो छोटी सी डकी के रूप में ही है। और Rourou बताता है कि बिग हेड भी तुम्हें बहुत मिस कर रहा था, तो मैं उसे तुम्हारे को तुम्हारे ड्रीम में मिलने के लिए लेके आया हूँ। तो ये बेचारा शॉक्ड होता है कि मेरा ड्रीम, मेरा सपना, क्या मैं सपने में हूँ? तो बिग हेड और Rourou दोनों बोलते हैं हाँ। और तभी ये अपने मन में सोचता है कि ऐसा कैसे मैं अपने सपने में हूँ कि कोई और मुझे मिलने आ रहा है मेरे सपने में करके। ये को कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो ये बोलता है कि Rourou जब तुम बिग हेड को मुझसे मिलने लेके आ सकते हो तो क्या तुम जिनयाओ को भी मेरे सपने में लेके आ सकते हो मुझसे मिलने के लिए? तो Rourou बहुत ही प्राउड फील करता है और बोलता है ऑफ कोर्स मैं लेके आ सकता हूँ, तुम यहाँ पर रुको मैं एक मिनट में आता हूँ करके। और ऐसा करके ना वो जो बिग हेड है उसको यी की गोद में छोड़ जाता है और बिग हेड और यी फिर एक दूसरे को प्यार से देखने लगते हैं और वो छोटा बच्चा यी की गोदी में भी बैठा होता है करके। और ना यहाँ पर दिखाते हैं दूसरी तरफ कि हमारा जो CEO है वो उसके दिमाग में अलग ही बातें चल रही होती है जो कि उसके बिज़नेस से रिलेटेड होती है। तो उसे बहुत सारी चीज़ें अपने सपने में दिखाई देती है, जैसे कि मिस्टर फैंग इस प्लान के बारे में आप क्या सोचते हो, इस कॉन्ट्रैक्ट के बारे में क्या सोचते हो, इस प्रोडक्ट के बारे में क्या सोचते हो, कंपनी के बारे में, और सब ऐसे मतलब उसको बहुत सारे क्वेश्चंस उसके दिमाग में होते रहते हैं और वो बहुत बिजी सा होता है। तभी दिखाते हैं कि Rourou उसके सपने में पहुंच जाता है और बोलता है कि फैंग फैंग ये मैं हूँ। तो CEO भी चौंक जाता है कि Rourou कैसे उसके सपने में आके ऐसे बातें कर रहा है करके। तो Rourou बोलता है मैं इधर हूँ। तो CEO बोलता है Rourou तुम यहाँ कैसे हो? और तभी Rourou बोलता है चलो चलो मैं तुम्हें यी के पास ले जाने जा लेके चलने जा रहा हूँ, वो हमारा वेट कर रहा है। तो CEO बड़ा खुश हो जाता है। फिर वो सोचता है कि लेकिन यी कहाँ है? तो Rourou बोलता है कि चलो तुम सिर्फ मेरे साथ आओ। पर तो CEO बोलता है लेकिन मुझे अभी भी काम करना है। तो Rourou बोलता है अरे ये सब काम छोड़ो, तुम अभी ड्रीम्स में हो करके और अभी तुम ड्रीम देख रहे हो। तो CEO भी बड़ा कंफ्यूज हो जाता है कि भाई मैं कैसे ऐसा ड्रीम देख रहा हूँ। और CEO अपने मन में बोलते हैं कि ठीक है भाई मैं ड्रीम देख रहा हूँ अभी करके, और अपने मन में सोचता है कि क्या चल रहा है। यहाँ पर हमारा मोमो और उसका साथ में जो उसका पार्टनर है वो लेटे हुए हैं और मोमो को इस इंसान पे क्रश है, मिस्टर लिन के ऊपर। तो ये दोनों बहुत ही वेल बिहेव होकर लेटे होते हैं और मोमो अपने मन में सोच रहा होता है कि बहुत मुझे पेशेंट रहने की ज़रूरत है, मुझे अपने आप को काम रखना है, कंपोज रखना है और मुझे वेट करना है। मोमो अपने मन में ये सोच रहा होता है, लेकिन आ, आ, ये जो उसका पार्टनर है वो उसकी तरफ मुस्कुरा के देखता है। अब क्या होता है, टाइम आगे बढ़ चुका होता है, फिर थोड़ा टाइम आगे बढ़ चुका होता है और तभी हमारे मोमो में जैसे माता आ जाती है ना वैसे होता है और बोलता है ये शो टाइम है। और बोलते हैं कि अब तो तीन बज के कुछ मिनट हो चुका है, इसका मतलब है ये सो गया होगा और जो आज चांद है वो भी बहुत खूबसूरत है करके, और वो अपने बिस्तर में क्रॉल करता हुआ जाता है और अपने पार्टनर के बिस्तर पे जाके अपने पार्टनर के ऊपर चढ़ जाता है और उसके कपड़े खोल देता है और एक एक बटन करके जो है एक बटन दो बटन सब करके दिखाते हैं कि खुल गए हैं। अब दिखाते हैं कि उसके पार्टनर का जो बॉडी है वो काफ़ी अच्छा है, देखिए कितने एब्स हैं। और तभी मोमो के मुंह से लार गिरने लगती है और बोलता है मुझे पता था कि इसका जो बॉडी है बहुत ही अच्छा है और ये बिना कपड़े के बिना शर्ट के तो और भी ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है और ऐसा चलता रहा तो मेरे नाक से खून निकल आएगा करके। और मोमो अपने मन में कहता है कि मुझे काम डाउन होना चाहिए और अभी भी बेस्ट पार्ट तो आना बाकी ही है। और मोमो का दिल जो है बहुत तेज़ धड़क रहा होता है, लेकिन वो फिर भी अपने पार्टनर के सीने पर हाथ लगाता है और सोचता है कि क्या ये मेरी इमेजिनेशन है या फिर मेरा दिल वाकई में बहुत तेज़ धड़क रहा है। और फिर वो थोड़ा सा नीचे झुकता है और वो उसके गाल पे किस करता है और जब किस करता है तो भी ये जो इसका पार्टनर है वो स्टिल ही पड़ा रहता है। तो मोमो एक बार और किस करता है। ऐसे किस करते करते ना वो थोड़ा और पास जाता है और उसको ना बहुत ब्लश सा फील हो रहा होता है। अब उनके लिप्स टच ही होने वाले होते हैं कि ना उसका जो पार्टनर है वो बोलता है स्वीटी, तो मोमो एकदम से चौंक जाता है और सोचता है कि क्या स्वीटी, और उसका पार्टनर बोलता है कि बिहेव करो। और ना वो ऐसा कह के एक तरफ स्वीटी स्वीटी बुला रहा होता है और जो मोमो है उसको समझ में नहीं आता कि कौन स्वीटी कैसी स्वीटी। और जो उसका पार्टनर है वो बोलता है, मिस्टर लिन बोलते हैं कि चलो चल के सो जाते हैं। अब ना मोमो को तो ऐसे धक्का सा लग जाता है। मोमो और मिस्टर लिन एकदम पास पास है और जो मिस्टर लिन है वो स्वीटी स्वीटी बोल रहे हैं और बोलते हैं please be good sweetie, let's go to sleep. अब मोमो को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है और बोलता है कौन स्वीटी, कौन स्वीटी, कौन है जिसने आ, मेरे पार्टनर को चुरा लिया मेरे से और मैं बहुत ही गुस्सा हूँ। और मोमो अपने मन में वो सोचता है कि ये मेरे साथ दिन भर फ्लर्ट करता है और और रात में किसी और का नाम ले रहा है, क्या तुम्हारी कोई डेथ विश है क्या करके। बेचारा मोमो को बहुत बुरा लगता है। लेकिन जो मिस्टर लिन होते हैं वो वाकई में इसके मज़े ले रहे होते हैं और वो मोमो को हक कर लेते हैं। और मोमो जो है वो अपने मन में सोचता है कि ये आदमी पक्का किसी औरत का नाम ले रहा है और किसी औरत को हक कर रहा है मुझे सोच के, और ये बिल्कुल भी बर्दाश्त करने लायक नहीं है। लेकिन मिस्टर लिन बोलते हैं चलो अभी सो जाते हैं। मिस्टर लिन तो ऐसे बोल रहे हैं क्योंकि वो सपने में मतलब बड़बड़ा रहे हैं करके, लेकिन मोमो को जो है वो बहुत ख़राब लग रहा होता है। अब क्या होता है आ, कि सवेरे हो जाता है और मोमो बोलता है तो तुम फाइनली उठ गए और अब मुझे छोड़ो करके। और तभी मिस्टर लिन जो इसका पार्टनर है वो बोलता है ठीक है I am sorry, मैं ऐसे तुम्हारे साथ मुझे नहीं करना चाहिए था और जल्दी उठो, अब मीटिंग का टाइम होने जा रहा है। और जो लिन है वो ओके बोलता है, लेकिन मोमो अभी भी गुस्से में होता है और जाके दरवाज़ा बहुत ज़ोर से बंद कर देता है और सोचता है कि क्या करूँ। और हमारा जो मिस्टर लिन है उसका इमेज फिर से दिखाते हैं कि वो कैसे मतलब वो है मतलब उनका बॉडी कितना फिट फिट है। और मिस्टर लिन सोच रहे होते हैं क्या कि मैंने कुछ ज़्यादा ही कर दिया है क्या। अब हम CEO के सपने की तरफ वापस आते हैं, जहाँ पर दिखाते हैं कि CEO सोच रहा है कि मैं ड्रीम्स में हूँ। तो Rourou बोलता है हाँ तुम मेरे साथ आओ। तो CEO बोलता है कि मुझे नहीं पता था कि तुम ड्रीम में इतना क्लियरली बात कर सकते हो करके। तो Rourou बोलता है अरे जल्दी करो, आ, आ, और तुम्हारा जो ड्रीम है वो कितना मेस है करके, आ, आ, तुम्हें यहाँ तक लाने में बहुत ही मुश्किल हुई मुझे, और मुझे ना सांस लेते नहीं बन रहा है। तो CEO बोलता है कि सॉरी ये मेरा इसी टाइप का ड्रीम है, आ, और मैंने इन सब सराउंडिंग्स के बारे में कभी सोचा नहीं, आ, और मुझे पता भी नहीं था कि मैं ड्रीम देख रहा हूँ, और मैंने इस तरीके से कभी सोचा नहीं है पहले। आ, मुझे ऐसा लगता है कि आ, मुझे अपने ड्रीम्स को रियलाइज़ करने की ज़रूरत है। आ, तो CEO सोचता है कि लेकिन Rourou ने मुझे कैसे एक झटके में मेरे ड्रीम से बाहर निकाल लिया, और अभी भी हम मेरे ही ड्रीम में बात कर रहे हैं, तो ये कैसे हो रहा है। और तभी Rourou बोलता है ठीक है जल्दी करो, मुझे रास्ता मिल गया है। तो CEO बोलता है ठीक है मैं तुम्हारे पीछे आ रहा हूँ। अब दोनों चलते हैं, Rourou आगे आगे, CEO पीछे पीछे। अब दिखाते हैं कि Rourou बोलता है इस तरफ आना है, जहाँ पर बहुत सारे इमेजेस भी दिखाए रहे होते हैं कि कैसे आ, उनके कोई खाना खा रहा है, कोई किसी को ऊपर उठा के नीचे फेंक रहा है, और CEO ये सब देखता जाता है। और Rourou बोलता है कि चलो जल्दी चलो। आ, तो CEO अपने मन में सोचता है कि ये सारे लोग इसके ड्रीम्स में क्यों हैं और क्या ये भी मेरा ड्रीम का कोई पार्ट है। और तभी वहाँ दिखाते हैं, उसको दिखाई देता है कि यहाँ पर यी के भी पेरेंट्स हैं, जिसमें उसके हस्बैंड बोल रहा है वाइफी और जो उनकी वाइफ है वो बोल रही है हब्बी। और जो CEO होता है वो बड़ा कंफ्यूज हो जाता है कि मिस्टर एंड मिसेज यी, और वो उन लोगों को गुड इवनिंग बोलता है। तो Rourou बोलता है कि अरे तुम मेरे साथ चलो, वो लोग हमें देख नहीं सकते। तो CEO बोलता है अच्छा ठीक है। और तभी CEO सोचता है कि शायद मेरे ड्रीम में दूसरे लोग जो हैं अपने आप से एक्ट नहीं कर सकते हैं। तो Rourou बोलता है टाइम ख़त्म होता जा रहा है, जल्दी चलो जल्दी चलो। तो CEO बोलता है ठीक है मैं आ रहा हूँ। और तभी दूसरी तरफ दिखाते हैं कि जो मिस्टर ही हैं वो बोल रहे होते हैं कि तुमको कुछ आइडिया भी है कि मैं कितना केपेबल हूँ, और मैं जो था ईस्ट लेपर्ड हूँ करके, और तुम्हारा जो लाइफ है मेरे हाथ में है। और तभी दिखाते हैं कि वहाँ पर एक मगरमच्छ है जिसके साथ मिस्टर ही फाइट कर रहे हैं, और मगरमच्छ बोल रहे हैं कि लॉर्ड ईस्ट लेपर्ड मुझे छोड़ दीजिए, मैं फिर से ऐसा नहीं करूँगा करके। और तभी CEO सोचता है ये पक्का मेरा ड्रीम तो नहीं है। और तभी Rourou बताता है कि ये दूसरों के ड्रीम्स है। तो CEO बोलता है क्या मतलब? आ, तो CEO बोलता है कि यानी ये अब मेरा ड्रीम नहीं है, आ, तुम ड्रीम देख सकते हो करके। आ, और दूसरी तरफ दिखाते हैं कि जो लिंग वाई है वो बोल रही है कि तुमने कैसे किसी औरत को बुली किया है और तुम किसी को हार्म कैसे पहुंचा सकते हो। तो वो आदमी बोल रहा है मेरे पे मर्सी करो। और ग्रैंडपा ही और लिंग वाई के जो ड्रीम है बहुत ही वियर्ड है करके CEO ऐसा अपने मन में सोचता है। और ये भी सोचता है कि यदि ये दूसरों के ड्रीम्स है और तो मैं उन लोगों का डीपेस्ट सीक्रेट देख सकता हूँ। मतलब CEO दूसरों के ड्रीम्स को भी देख पा रहा है Rourou की वजह से। और तभी CEO पूछता है कि Rourou क्या तुम किसी के भी ड्रीम में घुस सकते हो क्या? तो Rourou बोलता है नहीं, मैं सिर्फ उन्हीं के ड्रीम्स में घुस सकता हूँ जिनको मैं जानता हूँ, और क्योंकि वो मुझे जानते हैं और मैं उन्हें जानता हूँ तो मैं उन लोगों के ड्रीम्स को कई बार अंदर से देख सकता हूँ, और लेकिन वो मुझे कुछ लेकिन वो मुझे नहीं देख सकते और ना ही वो मुझसे बात कर सकते। तो CEO पूछता है तो तुम फिर मेरे ड्रीम के अंदर कैसे आए? तो Rourou हंसता है और बोलता है क्योंकि मुझे पता है कि तुम मुझसे प्यार करते हो और मैं सिर्फ उसी के ड्रीम के एंटर हो सकता हूँ जो मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करेगा और सबसे ज़्यादा वेलकम भी कोई जो मुझे करेगा, मैं उसी के ड्रीम में घुस सकता हूँ। तो CEO बोलता है इसका मतलब है कि मैं जो हूँ वो तुम्हें सबसे ज़्यादा प्यार करता हूँ। तो Rourou बोलता है नहीं ये ट्रू नहीं है, ये भी मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करता है। और फिर वो CEO का हाथ पकड़ता है और CEO जो है Rourou की आंखों को कवर कर देता है। और क्योंकि वहाँ पर क्या दिखा रहे होते हैं कि दूसरा सीन जो है ड्रीम में वो दिखा रहे होते हैं कि मोमो और लिन जो है उनके बीच में जो Romance चल रहा होता है और वो बोल रहा होता है कि ऐसा मत करो और दूसरा पूछ रहा होता है कि कैसा ना करो, और दोनों एक दूसरे के एकदम करीब होते हैं। और तभी CEO सोचता है कि मोमो के दिमाग में क्या चलता रहता है। और तभी Rourou बोलता है अरे फैंग फैंग तुम क्या कर रहे हो, मैं कुछ देख नहीं पा रहा है। और CEO बोलता है कि यदि मोमो के ड्रीम्स Rourou देखेगा तो बेचारा करप्ट हो जाएगा, और क्या उससे पहले ही इन ड्रीम्स को देख लिया है। Rourou बोलता है कि Rourou को पूछता है कि क्या तुम टायर्ड हो गए हो, क्या मैं तुम्हें गोदी में ले जाऊँ? तो Rourou बोलता है ओके। और CEO सोचता है कि मोमो के ड्रीम कितने अजीब होते हैं और मुझे नहीं पता कि इन दोनों का रिलेशनशिप किस तर, तरह का है। तभी दिखाते हैं कि Rourou जो है वो जाता है और बोलता है कि हमें उस क्लाउड पे जाना है।
और CEO बोलता है कि वो क्लाउड कितना छोटा है और क्या हम उसे होल्ड कर सकते हैं? तो Rourou बोलता है हाँ। और Rourou जो है बोलता है चलो चलते हैं। और तभी CEO बोलता है कि यहाँ बहुत सारे ड्रीम्स है और यहाँ पर बहुत सारे स्ट्रेंज थिंग्स भी है, जैसे मुँह का इंसिडेंट। और तभी Rourou बोलता है एक्चुअली मैं उन ड्रीम्स को क्लियरली नहीं देख सकता हूँ, मुझे बहुत कंसंट्रेट हार्ड करना पड़ता है यदि मुझे उनको देखना है, तो मुझे ये बहुत एग्जॉस्टिंग लगता है। तो CEO बोलता है तो इसका मतलब कि तुम नहीं देख सकते हो कि वो इस वक्त क्या कर रहे हैं। और तभी Rourou बोलता है यस दैट्स राइट, और जब तक मैं इसको देखूँगा तब तक मैं मॉर्निंग हो जाएगी और तब तक मैं मुझे उठना पड़ेगा। और तभी CEO सोचता है हाँ ये भी ठीक है करके। और तभी Rourou बोलता है कि लेकिन मैं उनको ये जब मैं बड़ा हो जाऊँगा तब ज़रूर देख सकूँ देख सकूँगा। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि यी और बिग हेड खेल रहे होते हैं और Rourou बोलता है कि हम लोग आ गए हैं करके। और CEO बोलता है हाय और तभी यी बोलता है कि हेलो जिन याओ। और तभी CEO बोलता है कि क्या ये तुम्हारा ड्रीम है? तो ये बोलता है कि हाँ जो ये Rourou है उसने हमें ड्रीम में एक बार फिर मिलवा दिया है। और तभी क्या होता है CEO बोलता है कि मुझे बिलीव नहीं होता कि हम लोग इस ड्रीम में हैं, क्या ये इल्यूजन है? आ, तो ये बोलता है मुझे ऐसा नहीं लगता। तभी Rourou बोल की तरफ ये देखता है और Rourou भी ये की तरफ देखता है और ये मन में सोचता सोचता है कि Rourou मेरे ड्रीम्स में पहले भी आ चुका है, आ, लेकिन मैं हमेशा भूल जाता हूँ उठने के बाद। आ, और ये तब तक ऐसा होता रहा है जब तक कि बिग हेड नहीं आया था इस ड्रीम में। आ, तो ये बोलता है लेकिन आ, ये सब बिलीव करना बहुत हार्ड है। और तभी ये बोलता है कि हमको एक कोड वर्ड बनाना चाहिए और हमें ये बताता रहेगा कि हमारे साथ क्या हुआ है। और ये एक कोड वर्ड रखेंगे तो हम जब उठेंगे तो शायद हम ये चीज़ भूलें ना। और हमको ये कोड वर्ड जब तक याद रहेगा तब तक हमें हमारा ड्रीम याद रहेगा और हम एक दूसरे को याद दिला सकते हैं। जो भी चीज़ें हमने यहाँ की हम उन सबको चीज़ों को याद रख सकते हैं। और तभी ये सोचता है कि ये ठीक रहेगा, यही आइडिया बेस्ट है, तो इससे हमें पता हो जाएगा कि ये इल्यूजन है कि नहीं। तो CEO बोलता है ठीक है, ये वैसे बुरा आइडिया नहीं है करके। और तभी देखते हैं कि बिग हेड जो है उसका रोना छूटता है और CEO पूछता है कि बिग हेड यहाँ कर क्या कर रहा है। और तभी ये बताता है कि तुम भूल गए कि हमें बिग हेड के बारे में Rourou ने बताया था कि वो बिग हेड से ड्रीम्स में मिला है करके। और और उसी के बाद से वो उसके साथ है और और हो सकता है कि Rourou ने वाकई में बिग, बिग हेड को फाइंड कर लिया हो। तो Rourou बोलता है कि जो बिग हेड है वो मेरा फॉलोअर है और अब जो बिग हेड है वो मेरे से बिलोंग करता है और उसको वही सब करना पड़ेगा जो मैं कहूँगा। लेकिन CEO और ये को कुछ समझ में नहीं आता है कि ये किस टाइप की चीज़ें चल रही है। CEO अपने मन में सोचता है कि यदि हम उठेंगे और क्या तो क्या ये सब रियल मतलब होगा और तो क्या इसका मतलब है करके और कि हम दोनों एक दूसरे को हर रात को डेट कर सकते हैं, मतलब एक दूसरे को देख सकते हैं हमारे ड्रीम्स में। और CEO बड़ा खुश हो जाता है, लेकिन ये जो है वो ब्लश कर रहा होता है।